लूका रचित सूसमचार अध्याए एक इसलिए कि बहुतों ने उन बातों का जो हमारे बीच में बीती हैं, इतिहास लिखने में हाथ लगाया है। जैसा कि उन्होंने जो पहले ही से इन बातों के देखने वाले और बचन के सेवक थे, हम तक पहुँचाया। इसलिए हे श्रीमान थ्यूपलिस, मुझे भी ये उचित लगा कि उन सब बातों का संपूर्ण हाल आरंब से ही ठीक ठाक जाच करके उन्हें तेरे लिए क्रमानुसार लिखू। कि तु ये जान ले कि वे बातें जिनकी तुने शिक्षा पाई है कैसी अटल है। यहोदियों के राजा हेरोदेश के समय अभिया के दल में जकर्या नाम का एक याजक था। उसकी पतनी हारून के वंश की थी जिसका नाम इली शिबा था। और वे दोनों परमेश्वर के सामने धर्मी थे। और प्रभू की सारी आज्याओं और विधियों पर निर्दोष चलते थी। उनके कोई भी संतान ना थी। क्योंकि इली शिबा बांच थी और वे दोनों बुढ़े थी। जब वो अपने दल की पारी पर परमेश्वर के सामने याजक का काम करता था। तो याजकों की रिती के अनुसार उसके नाम पर चिठी निकली कि प्रभू के मंदिर में जाकर धूप जलाए। धूप जलाने के समय लोगों की सारी मंदली बाहर प्रात्ना कर रही थी। प्रभू का एक स्वर्ग दूथ धूप की वेदी की दाहिनी और खड़ा हुआ उसको दिखाई दिया। जकर्या देखकर खबराया और उस पर बड़ा भै जागया। स्वर्ग दूथ ने उससे कहा। हे जकर्या भैबीत ना हो क्योंकि तेरी प्रात्ना सुन ली गई है। और तेरी पत्नी इलिश्वा से तेरे लिए एक पुत्र उत्पन होगा। और तू उसका नाम युहना रखना तुझे आनंद और हर्ष होगा। और बहुत लोग उसके जन्द के कारण आनंदित होंगे। वो प्रभू के सामने महान होगा। वो दाखरस और मदीरा कभी न भीएगा। और अपनी माता के गर्वी से बवुत्र आत्मा से परिपून हो जाएगा। वो इसरायलियों में से बहुतों को उनके प्रभू पर मेश्वर की ओर फेरेगा। और एलिया की आत्मा और सामर्त में होकर उसके आगे आगे चलेगा। कि पित्रों का मन लड़के वालों की ओर फेर दें। और आज्या ना मानने वालों को धर्मियों की समझ पर लाए और प्रभू के लिए एक योग के प्रजा तयार करें। जकरिया ने स्वर्गदूत से पूछा। ये मैं कैसे जानूं। मैं तो बूड़ा हूं और मेरी पत्नी भी बूड़ी हो गही है। स्वर्गदूत ने उसको उत्तर दिया। मैं जिब्राइल हूं जो परमेशर के सामने खड़ा रहता हूं। और मैं तुझ से बाते करने और तुझे ये सुसमाचार सुनाने को भीजा गया हूं। और देख जिस दिन तक ये बाते पूरी ना हो लें उस दिन तक तु मौन रहेगा। और बोलना सकेगा क्योंकि तुने मेरी बातों की जो अपने सेमर पर पूरी होंगी। रतिती ना की। लोग जकर्या की बाट चोते रहे और अचंभा करने लगे कि उसे मंदिर में ऐसी देर क्यों लगी। जब वो बाहर आया तो उनसे बोलना सका। सोवे जान गए कि उसने मंदिर में कोई दर्शन पाया है और वो उनसे संकेत करता रहा और गुंगा रहा। जब उसकी सेवा के दिन पूरे हुए तो वो अपने घर चला गया। इन दिनों के बाद उसकी पतनी इली शिबा गरव बती हुई और पांच महीने तक अपने आपको ये कहकर छिपाई रखा के मनुश्यों में मेरा अपमान दूर करने के लिए प्रभो ने इन दिनों में प्रभादर श्री करके मेरे लिए ऐसा किया है। चटवे महीने में परमेश्वर की ओर से जिबराईल स्वर्ग दूत गलील के नासरत नगर में एक कुवारी के पास भीजा गया। जिसकी मंगनी यूसुफ नाम दाउद के घराने के एक पुरुष से हुई थी। उस कुवारी का नाम मरियम था। स्वर्ग दूत ने उसके पास भीतर आकर कहा। वो उस वचन से बहुत घबरा गई और सोचने लगी। यह किस प्रकार का अभिवादन है। स्वर्ग दूत ने उससे कहा। हे मरियम भैवीत ना हो। क्योंकि परमेश्य का अनुग्रे तुझ पर हुआ है। और देख तू गर्वती होगी। और तेरी एक पुत्र उत्पन होगा। उसका नाम येश्यू रखना। वो महान होगा। और परंप्रधान का पुत्र कहलाएगा। और प्रभू परमेश्वर उसके कूर्वच दावुत का सिहासन उसको देगा। और वो याकूद की घराने पर सदा राज्य करेगा। और उसके राज्य का अंत ना होगा। मर्यम ने स्वर्कदूद से कहा। ये क्यों कर होगा। मैं तो पुरुष को जानती ही नहीं स्वर्ख दूद ने उसको उत्तर दिया पवित्र आत्मा तुझ पर उत्रेगा और परमपरधान की सामर्थ तुझ पर छाया करेगी इसलिए वो पवित्र जो उत्पन होने वाला है परमेश का पुत्र कहलाएगा और देख तेरी कुत्मनी इलिश्वा के भी बुड़ापे में पुत्र होने वाला है ये उसका जो बांज कहलाती थी छटमा महिना है क्योंकि जो वचन परमेश्र की ओर से होता है वो प्रभाव रहित नहीं होता मर्यम ने कहा देख मैं प्रभु की दासी हूँ मुझे तेरी वचन की अनुसार हो तब स्वर्ख दूद उसके पास से चला गया उन दिनों में मर्यम उठकर शीगरी पहड़ी देश में यहुदा के एक नगर को गई और जकर यहा के घर में जाकर उसने इलिशिबा को नमस्कार किया जोही इलिशिबा ने मर्यम का नमस्कार सुना त्योही बच्चा उसके पेट में उछला और इलिशिबा पवित्र आत्मा से परिपुरुन हो गई और उसने बड़े शब्द से पुकार कर कहा तूस्त्रियों में धन्य है तेरे पेट का पल धन्य है ये अनुग्रह मुझ पर कहां से हुआ कि मेरे प्रभु की माता मेरे पास आई देख जो ही तेरे नवसकार का शब्द मेरे कानों में पड़ा त्यों ही बच्चा मेरे पेट में अनंद से उछल पड़ा धन्य है वो जिसने विश्वास किया कि जो हो पाते प्रभु की ओर से उससे कही गई वो पूरी होगी तब मर्यम ने कहा मेरा प्राण प्रभु की बढ़ाई करता है और मेरी आत्मा मेरे उधार करने वाले परमेश्वर से आनंतित हुई क्योंकि उसने अपनी दासी की दीनता पर द्रिष्टी की है इसलिए देखो अपसे योग योग के लोग मुझे धन्य कहेंगे क्योंकि उस शक्ति मानने मेरे लिए बड़े बड़े काम किये है उसका नाम पवित्र है और उसकी दया उन पर जो उससे डरते हैं पीडी से पीडी तक बनी रहती है उसने अपना भुचबल दिखाया और जो अपने आपको बड़ा समझते थे उन्हें तितर बितर किया उसने बलवानों को सिंघासनों से गिरा दिया और दीनों को उँचा किया उसने भूखों को अच्छी वस्तूं से त्रिप्त किया और धनवानों को छूचे हाथ निकाल दिया उसने अपनी सेवक इसराइल को संभाल लिया कि अपनी उस्ताया को स्मर्ण करे जो इब्राहिम और उसके वंश पर सदा रहीगी जैसा उसने हमारे बाप दादों से कहा था मर्यम लगभग तीन महीने उसके साथ रहकर अपने घर लोटाई तब इली शिबा के प्रसव का समय पूरा हुआ और वो पुत्र जनी उसके पडोसी और कुटुम्भी ये सुनकर के प्रभू ने उस पर बड़ी दया की है उसके साथ आनन्दित हुए और ऐसा हुआ कि आठवे दिन बे बालक का खत्ना करने आए और उसका नाम उसके पिता के नाम पर जकर्यार रखने लगे उसकी माता ने उत्तर दिया नहीं उसका नाम युहन्ना रखा जाए उन्होंने उससे कहा तेरे कुटुम में किसी का ये नाम नहीं है तब उन्होंने उसके पिता से संकेत करके पूछा तू उसका क्या नाम रखना चाहता है और उसने लिखने की पट्टी मंगा कर लिख दिया उसका नाम यूहन्ना है इस पर सभों ने अचमभा किया तब उसका मुँ और जीब खुल गई और वो बोलने और परमेश्वर का धन्यवात करने लगा और उसके आसपास के सब रहने वालों पर भैचा गया और उन सब बातों की चर्चा यहूदिया के सारे पहाड़ी देश मे पहल गई सब सुनने वालों ने अपने अपने मन में विचार करके कहा प्रभू इस्राइल का परमेश्वर धन्य हो उसने अपने लोगों पर द्रिष्टी की और उनका छुटकारा किया है और अपने सेवक डाउद के घराने में हमारे लिए एक उद्दार का सेव निकाला है जैसे उसने अपने पवित्र भविष्य दुपताओं के द्वारा जो जगत के आदी से होते आये हैं कहा था अर्थात हमारे शत्रूं से और हमारे सब बैरियों के हाथ से हमारा उद्दार किया है कि हमारे बाप दादों पर दया करके अपनी पवित्र वाचा का स्वरण करे और वो शपत जो उसने हमारे पिता इब्राहीम से खाई थी कि वो हमें ये देगा कि हम अपने शत्रों के हाथ से छूट कर उसके सामने पवित्रता और धार्मिक्ता से जीवन भर निडर रहकर उसकी सेवा करते रहे और तू हे बालक परम प्रधान का भविश्य द्वक्ता कहलाएगा क्योंकि तू प्रभु के मार्ग तयार करने के लिए उसके आगे आगे चलेगा के उसके लोगों को उद्धार का ज्यान दे जो उनके पापों की शमा से प्राप्त होता ये हमारे परमेश्वर की उसी बड़ी करुणा से होगा जिसके कारण उपर से हम पर भोर का प्रकाश उदै होगा के अंधिकार और मृत्यू की चाया में बैठने वालों को जो दी दे और हमारे पाउं को कुशल के मार्ग में सीधे चलाए और वो बालक बढ़ता और आत्मा में बलवंत होता गया और इस्राइल पर प्रकट होने के दिन तक जंगलों में रहा अध्याय दो उन दिनों में अगुस्तुस कैसर की ओर से आगया निकली के सारे जगत के लोगों के नाम लिखे जाएं ये पहली नाम लिखाई उस समय हुई जब क्युरिनियोज सूरिया का हाकिम था तब सब लोग नाम लिखवाने के लिए अपने अपने नगर को गए सो यूसुफ भी इसलिए कि वो दाउद के घराने और वंश का था गलील के नासरत नगर से यहूदिया में दाउद के नगर बैतलहम को गया के अपनी मंगेतर मरियम के साथ जो गर्बवती थी नाम लिखवाए उनके वहार रहते हुए उसके जनने के दिन पूरे हुए वो अपना पहिलोठा पुत्र जनी और उसे कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा क्योंकि उनके लिए सराय में जगे ना थी उस देश में अनेक गडर ये थे जो रात को मैदान में रहकर अपने जुंड का पहरा देते थे और प्रभू का एक दूत उनके पास आख़डा हुआ और प्रभू का तेज उनके चारों और चमका वे बहुत तर गए स्वर्ग दूत ने उनसे कहा मत दरो क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़े आनंग का सुसमाचार सुनाता हूँ जो सब लोगों के लिए होगा आज दावुद के नगर में तुम्हारे लिए एक उदार करता जन्मा है और यही मसी दभू है और इसका तुम्हारे लिए ये पता है कि तुम एक बाला को कपड़े में लिपता हुआ और चड़नी में पढ़ा पाओगे तब एका एक उस स्वर्ग दूत के साथ स्वर्ग दूतों का दल परमेश्वर की इस्तुति करते हुए और यह कहते हुए दिखाई दिया आकाश में परमेश्वर की महिमा और प्रत्री पर उन मनुश्य में जिनसे वो प्रसंद है शान भी हो जब स्वर्ग दूत उनके पास से स्वर्ग को चले गए तो गडेरियों ने आपस में कहा हाओ हम बैथलेहम जाकर ये बात जो हुई है और जिसे प्रभू ने हमें बताया है देखें और उन्होंने तुरंत जाकर मरियम और यूसुफ को और चर्नी में उस बालक को पड़ा देखा इन्हें देखकर उन्हें वो बात, जो इस बालक के विशे में उन से कही गई थी, प्रकट की और सब सुनने वालों ने उन बातों से जो गड़ेरियों ने उन से कही आश्चरे किया परंतु मरियम ये सब बातें अपने मन में रखकर सोचती रही और गडरिये जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब सुनकर और देखकर परमेश्वर की महिमा और स्तुति करते हुए लोट गए जब आठ दिन पूरे हुए और उसके खतने का समय आया तो उसका नाम यूशु रखा गया जैसा स्वर्ग दूत ने उसके पेट में आने से पहले कहा था जब मूसा की ववस्था के अनुसार उनके शुद्ध होने के दिन पूरे हुए तो वे उसे यरूशले में ले गए कि प्रभू के सामने लाएं जैसा के प्रभू की ववस्था में लिखा है के हर एक पहिलोठा प्रभू के लिए पवित्र ठहरेगा और प्रभू की ववस्था के वचन के अनुसार पंडुकों का एक जोड़ा या कबूतर के दो बच्चे लाकर बलिदान करें और देखो यरुशले में शमोन नाम एक मनुष्य था वो मनुष्य धर्मी और भक्त था और इस्राइल की शान्ती की बाट जो रहा था और पवित्र आत्मा उस पर था पवित्र आत्मा से उसको चितामनी हुई थी कि जब तक वो प्रभू के मसीह को देखना लेगा तब तक मृत्यू को ना देखेगा वो आत्मा के सिखाने से मंदिर में आया और जब माता पिता उस बालक येशू को भीतर लाए कि उसके लिए विवस्था के रीती के अनुसार करें तो उसने उसे अपनी गोद में लिया और परमेश्वर का धन्यवाद करके कहा हे स्वामी आप तु अपने धास को अपने वचन के अनुसार शांती से विदा करता है क्योंकि मेरी आखों ने तेरे उधार को देख लिया है जिसे तुने सब देशों के लोगों के सांग ने तयार किया है कि वह अन्यजातियों को प्रकाश देने के लिए ज्योती और तेरे निश लोग इसराहिल की महीमा हो और उसका पिता और उसकी माता इन बातों से जो उसके विशे में कही जाती थी आश्चरे करते थे तब शमोन ने उनको आशीश देकर उसकी माता मरियम से कहा देख वह तो इसराहिल में बहुतों के गिरने और उठने के लिए और एक ऐसा चिन होने के लिए ठैराया गया है जिसके विरोध में बाते कहीं जाएंगी वरन तेरा प्रान भी तलवार से आर पार छिच जाएगा इससे बहुत हिर्दयों के विचार प्रगठ होंगे और अशेहर के गोत्र में से हन्ना नाम फनुवल की बेटी एक भविश्य द्विक्तिन थी वो बहुत बूड़ी थी और प्या होने के बाद साथ वर्ष अपने पती के साथ रह पाई थी वो 84 वर्ष से विद्वा थी और मंदिर को नहीं छोड़ती थी पर उपवास और प्रार्थना करके रात दिन उपासना किया करती थी और वो उस घड़ी वहां आकर प्रभू का धन्यवाद करने लगी और उन सबहों से जो यरुशलेम के चुटकारे की बाट जोहते थे उसके विशे में बाते करने लगी और जब वे प्रभू की ववस्था के अनुसार सब कुछ निप्टा चुके तो गलील में अपने नगर नासरत को फिर चले गए और बालक बढ़ता और बलवंत होता और बुद्धी से परिपूरुन होता गया और परमेश्वर का अनुग्रह उस पर था उसके माता-पिता तती वर्ष फसह के पर्भ में यरुशलेम को जाया करते थे जब वो बारा वर्ष का हुआ तो वे पर्भ की रिती के अनुसार यरुशलेम को गए और जब वे उन दिनों को पूरा करके लौटने लगे तो वो लड़का येशू यरुशलेम में रह गया य ये उसके मातापिता नहीं जानते थे, वे ये समझ करके वो और यात्यों के साथ होगा, एक दिन का पड़ाव निकल गए, और उसे अपने कुटुम्बियों और जान पहचानों में ढूंडने लगे, पर जब नहीं मिला, तो ढूंडते ढूंडते यरुशलेम को फिर लोट ग और जितने उसकी सुन रहे थे, वे सब उसकी समझ और उसके उत्तरों से चकित थे, तब वे उसे देखकर चकित हुए, और उसकी माता ने उससे कहा, ए पुत्र, तुने हमसे क्यों ऐसा व्यवहार किया, देख, तेरा पिता और मैं कुड़ते हुए तुझे ढूंडते थे, उसने उनसे कहा, तुम मुझे क्यों ढूंडते थे, क्या नहीं जानते कि मुझे अपने पिता के भवन में होना आवश्यक है, परंतु जो बात उसने उनसे कही, उन्होंने उसे नहीं समझा, तब वो उनके साथ गया, और नासरत में आया, और उनके वश में रहा, और उसकी माता ने ये सब बातें अपने मन में रखी, और येशु बुद्धी और डील डॉल में, और परमेश्वर और मनश्यों के अनुग्रह में बढ़ता ग अध्याय तीन याजक थे, उस समय परमेश्वर का वचन जंगल में जकर्या के पुत्र यूहन्ना के पास पहुँचा, और वो यर्दन के आसपास के सारे देश में आकर, पापों की ख्षमा के लिए मन फिराव के बब्तिस्मा का प्रचार करने लगा, जैसे यशाया भविश्य द्विक्त प्रचा के कहे हुए वचनों की पुस्तक में लिखा है कि, हर प्राणी परमेश्वर के उध्धार को देखेगा, जो भीड की भीड उससे बब्तिस्मा लेने को निकल कर आती थी, उससे वो कहता था, हे साथ के बच्चों, तुम्हें किसने जटा दिया कि आने वाले क्रोज से भागो, सो मन फिराओ के योग्य फल लाओ, और अपने अपने मन में ये ना सोचो कि हमारा पिता इब्रहिम है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि परमेश्वर इन पत्थरों से इब्रहिम के लिए संतान उत्पन कर सकता है, और अब ही कुलहाडा पेड़ों की जड़ पर धरा है, इसलिए जो पेड़ अच्छा फल नहीं लाता, वो काटा और आग में जोका जाता है। लोगों ने उससे पूछा, तो हम क्या करें। उसने उन्हें उत्तर दिया, जिसके पास दो कुर्ते हो, वो उसके साथ, जिसके पास नहीं है, बाट ले, और जिसके पास भोजन हो, वो भी ऐसा ही करे। और महसूल लेने वाले भी बप्तिस्मा लेने आये, और उससे पूछा, ए गुरू, हम क्या करें। उसने उन्हें कहा, जो तुम्हारे लिए ठहराया गया है, उससे अधिक न लेना। और सिपाईयों ने भी उससे ये पूछा, हम क्या करें? उसने उनसे कहा, किसी पर उपद्रव न करना, और न जहुटा दोश लगाना, और अपनी मजदूरी पर संतोश करना. जब लोग आस लगाए हुए थे, और सब अपने अपने मन में, युहन्ना की विशे में विचार कर रहे थे कि, क्या यही मसीष तो नहीं है? तब युहन्ना ने उन सब से कहा, मैं तो तुम्हे पानी से बब्दिस्मा देता हूँ, परन्तु वो आने वाला है, जो मुझ से शक में है, और वो अपना खलिहान अच्छी तरह से साफ करेगा, वो केहूं को अपने खत्ते में एक अठा करेगा, परन्तु भूसी को उस आग में जो भुझने की नहीं, चला देगा। इसलिए हेरोदेश ने उन सब से बढ़कर ये कुकुरम भी किया, कि युहन्ना को बंदे ग्रिह में डाल दिया। जब सब लोगों ने बब्दिस्मा लिया, और यिशू भी बब्दिस्मा लेकर प्रात्ना कर रहा था, तो आकाश खुल गया, और पवित्र आत्मा कबूतर क रूप में उस पर उत्रा, और ये आकाशवानी हुई। मतित्या का, और वो अमोस का, वो नहूम का, और वो असल्या का, और वो नोगहा का, और वो मात का, और वो मतित्या का, और वो शिमी का, और वो योसेख का, और वो योधा का, और वो युहन्ना का, और वो रेशा का, और वो जरुवा बिल का, और वो शालित्या का, लिल का और वो nearी का और वो मलकी तो और वो अध्दी का और वो कुसाम का और वो इलमोद्राम का और वो-ust accomplish का और वो येशू का और वो इलाजार का और वो योरीम का और वो मतात का और वो लेवी का और वो शमोन का और वो यहूदा का और वो यूसुफ का और वो यूनान का और वो इलियकीम का और वो मलेहा का और वो मिन्ना का और वो मतता का, और वो नातान का, और वो दाउद का, और वो जीशे का, और वो अबेद का, और वो बुआज का, और वो सलमोन का, और वो नहशोन का, और वो अमीनादाब का, और वो अर्नी का, और वो हिस्रोन का, और वो फिरिस का, वो यहुदा का, और वो याकूब का और वो इसहाग का और वो इबराहीम का और वो तिरह का और वो नाहोर का और वो सरूप का और वो रहू का और वो फिलिक का और वो एबिर का और वो शिलह का और वो केनान का और वो अरफजद का और वो शेम का वो नुहू का वो लिमिक का और वो मतुशलह का और वो हनोक का और वो यिरिद का और वो महाललेल का और वो केनान का और वो इनोश का और वो शेत का और वो आदम का और वो परमेश्वर का था अध्याय चार फिर येशु पवित्र आत्मा से भरा हुआ यर्दन से लोटा वो चालिस दिन तक आत्मा की सिखाने से जंगल में फिरता रहा और शैतान उसकी परिक्षा करता रहा उन दिनों में उसने कुछ न खाया जब वे दिन पूरे हो गए तो उसे भूख लगी और शैतान ने उससे कहा यदि तू परमेश्वर का पुत्र है तो इस पत्थर से खेगी रोटी बन जाए येशु ने उसे उत्तर दिया लिखा है मनुष्य केवल रोटी से जीवित न रहेगा तब शैतान उसे ले गया और उसको पल भर में जगत के सारे राज्ये दिखाए और उससे कहा मैं यह सब अधिकार और इनका विभाव तुझे दूँगा क्योंकि वह मुझे सवभा गया है और जिसे चाहता हूँ उसी को दे देता हूँ इसलिए यदि तू मुझे प्रणाम करे तो यह सब तेरा हो जाएगा यीशु ने उसे उत्तर दिया लिखा है तू प्रभु अपने परमेश्वर को प्रणाम कर और केवल उसी की उपासना कर तब उसने उसे यरुशले में ले जाकर मंदर के कंगूरे पर खड़ा किया और उससे कहा यदि थू परमेश्वर का पुत्र है तो अपने आपको यह से नीचे गिरा दे क्यों कि लिखा है वो तेरे विशे में अपने स्वर्गदूतों को आग्या देगा कि वे तेरी रक्षगरे वे तुझे हाथों हाथ उठा लेंगे आइसा ना हो कि तेरे पाओं में पत्थर से धिस लगे यिशू ने उसको उत्तर दिया ये भी कहा गया है कि तू प्रभू अपने परमेश्वर की परिक्षा न करना जब शैतान सब परिक्षा कर चुका तब कुछ समय के लिए उसके पास से चला गया फिर यिशू आत्मा की सामर्थ से भरा हुआ गलील को लोटा और उसकी चर्चा आसपास के सारे देश में फैल गई और वो उनके आराधनालियों में उपदेश करता रहा और सब उसकी बढ़ाई करते थे और वो नासरत में आया जहां पाला पोसा गया था और अपनी रीती के अनुसार सब्त के दिन अराधनालियों में जाकर पढ़ने के लिए खड़ा हुआ ये शाया भविश्य द्वित्या की पुस्तक उसे दी गई उसने पुस्तक खोल कर वो जगे निकाली जहां ये लिखा प्रभू का आत्मा मुझ पर है इसलिए कि उसने कंगालों को सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिशेक किया है और मुझे इसलिए भेजा है कि बंधूँ को छुटकारे का और अंधों को दृष्टी पाने का सुसमाचार प्रचार करूं और कुछले हुँँ को प्रचार करूं तब उसने पुष्टक बंध करके सेवक के हाथ में दे दी और बैठ किया अराधनाले के सब लोगों की आँख उस पर लगी थी तब वो उनसे कहने लगा आज ही ये लेक तुम्हारे सामने पूरा हुआ है और सब ने उसे सरहा और जो अनुग्रह की बातें उसके मुँ से निकलती थी उनसे अचमभा किया और कहने लगे क्या ये यूसुफ का पुत्र नहीं उसने उनसे कहा तुम मुझ पर ये कहावत अवश्य कहोगे हे वैद अपने आपको अच्छा कर जो कुछ हमने सुना है कि कफर नहूम में किया गया है उसे यहां अपने दे कहता हूँ कोई भविश्य द्वक्ता अपने देश में मान सम्मान नहीं पाता और मैं तुम से कहता हूँ इलियाह के दिनों में जब साड़े तीन वर्ष तक आकाश बंद रहा यहां तक कि सारे देश में बड़ा आकाल पड़ा तो इसराइल में बहुत सी विद्वाएं थी पर एलियाह उनमें से किसी के पास नहीं भेजा गया केवल सैदा के सार्फत में एक विद्वा के पास इलिशा भविश्य द्वक्ता के समय इसराइल में बहुत से कोड़ी थे पर नामान सूर्यानी को छोड़ उनमें से कोई शुद नहीं किया गया ये बाते सुनते ही जितने आराधनाले में थे सब क्रोध से भर गए उन्होंने उठकर उसे नगर से बाहर निकाला और जिस पहाड पर उनका नगर बसा हुआ था उसकी चोटी पर वे उसे ले गए कि उसे वहां से नीचे गिरा दे पर वो उनके बीच में से निकल कर चला ग वे उसके उपदेशे चकित हो गए क्योंकि उसका वचन अधिकार सहित था अराधनाले में एक मनुष्य था जिसमें अशुध आत्मा थी वो उचे शब्द से चिल्ला उठा येशु नासरी हमें तुसे क्या काम क्या तू हमें नाश करने आया है मैं तुझे जानता हूँ तू कौन है तो परमेश्वर का पवीत्र जन है येशु ने उसे डाट कर कहा चुप रह और उसमें से निकल जा तब दुस्ता आत्मा उसे बीच में पटक कर बिना हानी पहुचाए उसमें से निकल गई इस पर सब को अचमभा हुआ और वे आपस में बातें करके कहने लगे ये कैसा वचन है कि वो अधिकार और सामर्द के साथ अशुद आत्माओं को आग्या देता है और वे निकल जाती है सो चारों और हर जगे उसकी धूम मच गई वो अराधनालय में से उठकर शमोन के घर में गया और शमोन की सास को ज्वर चड़ा हुआ था और उन्होंने उसके लिए उससे बिनती की उसने उसके निकट खड़े होकर ज्वर को डाटा और उस पर से ज्वर उतर गया और वो तुरंत उठकर उनकी सेवा टहल करने लगी सूरज डूपते समय जिन जिनके यहां लोग नाना प्रकार की बिमारियों में पड़े हुए थे वे सब उन्हें उसके पास ले आए और उसने प्रतेक पर हाथ रख कर उन्हें चंगा किया और दोस्टात्मा भी चिलाती और ये कहती हुई कि तू परमेश्वर का पुत्र है बहतों में से निकल गई पर वो उन्हें डाटता और बोलने नहीं देता था क्योंकि वे जानती थी कि ये मसी है जब दिन हुआ तो वो निकल कर एक जंगली जगह में गया और भीड की भीड उसे ढूंडती हुई उसके पास आई और उसे रोकने लगी कि उनके पास से ना जाए परन्तो उसने उनसे कहा मुझे और और नगरों में भी परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार सुनाना आवश्यक है क्योंकि मैं इसलिए भीजा गया हूँ और वो गलील के अराधनालियों में परचार करता रहा अध्याए पाँच जब भीड उस पर गिरी पड़ती थी और परमेश्वर का वचन सुनती थी और वो गन्यसरत की जील के किनारे पर खड़ा था तब ऐसा हुआ कि उसने जील के किनारे दो नामें लगी हुई देखी और मच्वे उन पर से उतर का जाल दोह रहे थे उन नामों में से एक पर जो शमोन की थी चड़कर उसने उससे बिनिती की कि किनारे से थोड़ा हटा ले चले तब वो बैठ कर लोगों को नाव पर से उपदेश देनी लगा जब वो बातें कर चुका तो शमोन से कहा गहरे में ले चल और मच्वियां पकड़ने के लिए अपने जाल डाल शमोन ने उसको उत्तर दिया हे सुआमे हमने सारी रात महलत की और कुछन पकड़ा तो भी तेरे कहने से जाल डालूँगा जब उन्होंने ऐसा किया तो बहुत मच्वियां घेर लाए और उनके जाल फटने लगे इस पर उन्होंने अपने साथियों को जो दूसी नाव पर थे संखेत किया कि आकर उनकी साहता करे और उन्होंने आकर दूनों नावें यहां तक भर ली कि वे डूबने लगी यह देखकर शमोन पत्रस यीशू के पाउँ पर गिरा और कहने लगा ए प्रभू मेरे पास सिज्जा क्योंकि मैं पापी मनुष्य हूँ इतनी मच्वियों के पकड़े जाने से उसे और उसके साथियों को बहुत अचमबा हुआ वैसे ही जब्दी के पुत्र याकूब और यूहना को भी जो शमोन के साथ ही थे अचमबा हुआ तब येशू ने शमोन से कहा मतर अब से तु मनुष्यों को जीवता पकड़ा करेगा और वे नामों को किनारे पर ले आए और सब कुछ छोड़ कर उसके पीछे हो लिए जब वो किसी नगर में था तो देखो वहां कोड से भरा हुआ एक मनुष्य था वो येशू को देखकर मूँ के बल गिरा उसने बिनिती की हे प्रभु यदि तू चाहे तो मुझे शुद कर सकता है उसने हाथ बढ़ा कर उसे छुआ और कहा मैं चाहता हूँ तू शुद हो जा और उसका कोड तुरंत जाता रहा तब उसने उसे चिताया कि किसी से न कहे परंतू जाकर अपने आपको याजक को दिखाए और अपने शुद होने के विशय में जो कुछ मूसा ने चड़ावा ठहराया है उसे चड़ाए कि उन पर गवाही हो परंतू उसकी चर्चा और भी फैलते गई और भीड की भीड उसकी सुनने के लिए और अपनी बीमारियों से चंगे होने के लिए इकठी हुई परंतू वो जंगलों में अलग जाकर प्रार्थना किया करता था और एक दिन ऐसा हुआ कि वो उपदेश दे रहा था और फरीसी और विवस्थापक वहाँ बैठे हुए थे जो गलील और यहुदिया के हरे गाउं से और यरुशलेम से आये थे और चंगा करने के लिए प्रभू की सामर्थ उसके साथ थी और दिखो कई लोग एक मनुष्य को जो जो जोले का मारा हुआ था खाट पर लाए वे उसे भीतर ले जाने और यशू के सामने रखने का उपाय ढूंड रहे थे जब वे भीड के कारण उसे भीतर ना ले जा सके तो उन्होंने कोठे पर चड़कर और खप्रेल हटा कर उसे खाट समेत लोगों के बीच में यशू के सामने उतार दिया येशु ने उनका विश्वास देखकर उससे कहा हे मनुष्य तेरे पाप ख्षमा हुए तब शास्त्री और फरीसी विवाद करने लगे ये कौन है जो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ कौन पापों को ख्षमा कर सकता है येशु ने उनके मन की बातें जानकर उनसे पूछा तुम अपने मनों में क्या विवाद कर रहे हो सहज क्या है ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए या ये कि उठ और जल फिर परन्तु इसलिए कि तुम जानो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पाप ख्षमा करने का भी अधिकार है उसने उस जोले के मारे हुए से कहा मैं तुझ से कहता हूँ उठ और अपनी खाट उठा कर अपने घर चला जा वो तुरंत उनके सामने उठा और जिस खाट पर वो पड़ा था उसे उठा कर परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ अपने घर चला गया तब सब चकित हुए और परमेश्वर की बढ़ाई करने लगे और बहुत डर कर कहने लगे आज हमने अनुखी बाते देखी है इसके बाद वो बाहर गया और लेवी नाम एक चुंगी लेने वाले को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा मेरे पीछे हो ले तब वो सब को छोड़ कर उठा और उसके पीछे हो लिया लेवी ने अपने घर में उसके लिए बड़ी जेवनार की चुंगी लेने वालों की और औरों की जो उसके साथ भोजन करने बैठे थे एक बड़ी भीड थी परीसी और उनके शास्त्री उसके चेलों से ये कहकर कुड़कुडाने लगे तुम चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ क्यों खाते पीते हो येशु ने उनको उत्तर दिया वैद्य भले चंगों के लिए नहीं परन्तु बीमारों के लिए आवश्यक है मैं धर्मियों को नहीं परन्तु पापियों को मन फिराने के लिए बुलाने आया हूं और उन्होंने उससे कहा युहन्ना के चेले तो बराबर उपवास रखते और प्रार्थना किया करते हैं और वैसे ही फरीसियों के भी परन्तु तेरे चेले तो खाते पीते हैं येशु ने उनसे कहा क्या तुम बरातियों से जब तक दुलहा उनके साथ रहे उपवास करवा सकते हो परंतु वे दिन आएंगे जिन में दुलहा उनसे अलग किया जाएगा तब उन दिनों में वे उपवास करेंगे उसने एक और दिर्ष्टांत भी उनसे कहा कोई मनुष्य नए पहिरावन में से फाड़ कर पुराने पहिरावन में पैवंद नहीं लगाता नहीं तो नया फट जाएगा और वो पैवंद पुराने में मेल भी नहीं खाएगा और कोई नया दाखरस पुरानी मशकों में नहीं भरता नहीं तो नया दाखरस मशकों को पहाड़ कर बह जाएगा और मशकें भी नाश हो जाएंगी परंतु नया दाखरस नई मश्कों में भरना चाहिए कोई मनुष्य पुराना दाखरस पीकर नया नहीं चाहता क्योंकि वो कहता है कि पुराना ही अच्छा है अध्याय छे फिर सब्द के दिन वो खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले बालें तोड़ तोड़ कर और हाथों से मल मल कर खाते जाते थे तब फरीसियों में से कई एक कहने लगे तुम वो काम क्यों करते हो जो सब्द के दिन करना उचित नहीं येशो ने उनको उत्तर दिया क्या तुमने ये नहीं पड़ा कि दाउद ने जब वो और उसके साथी भूके थे तो क्या किया वो कैसे परमेश्वर के घर में गया और भेंट की रोटियां लेकर खाई जिन्हें खाना याजकों को छोड़ और किसी को उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी और उसने उनसे कहा मनुष्य का पुत्र सप्त के दिन का भी प्रभू है और ऐसा हुआ कि किसी और सप्त के दिन वो अराधनाले में जाकर उपदेश करने लगा वहाँ एक मनुष्य था जिसका दाहिना हाथ सूखा था शास्त्री और फरीसी उस पर दोश लगाने का अफसर पाने के लिए उसकी ताक में थे कि देखें वो सप्त के दिन चंगा करता है कि नहीं परंतु वो उनके विचार जानता था इसलिए उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा उठ बीच में खड़ा हो वो उठ खड़ा हुआ येशू ने उनसे कहा मैं तुमसे ये पूछता हूँ सब्त के दिन क्या उचित है भला करना या बुरा करना प्रान को बचाना या नाश करना और उसने चारों और उन सबों को देखकर उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा उसने ऐसा ही किया और उसका हाथ फिर चंगा हो गया परंतु वे आपे से बाहर होकर आपस में विबात करने लगे अम येशू के साथ क्या करें उन दिनों में वो पहाड पर प्रार्थना करने को निकला और परमेश्वर से प्रार्थना करने में सारी रात बिताई जब दिन हुआ तो उसने अपने चेलों को बुला कर उन में से बारा चुन लिये और उनको प्रेरित कहा और वे ये हैं शमोन जिसका नाम उसने पत्रस भी रखा, और उसका भाई आंद्रियास, याकूब और युहन्ना, फिलिपुस और बर्तुल में, मती और थोमा, हलपाई का पुत्र याकूब और शमोन जो जेलो तेस कहलाता है। और याकूब का पुत्र यहूदा और यहूदा इस करियोती जो उसका पकड़वाने वाला बना, तब वो उनके साथ उतर कर चौरस जगे में खड़ा हुआ, और उसके चेलों की बड़ी भीड और सारे यहूदिया और यरुशलेम और सूर और सैदा के समुद्र के किनारे से ब कुछी किये जाते थे, सब उसे चूना चाहते थे, क्योंकि उसमें से सामर्थ निकल कर सब को चंगा करती थी, तब उसने अपने चेलों की ओर देख कर कहा, धन्य हो तुम जो दीन हो, क्योंकि परमेश्वर का राज तुम्हारा है, धन्य हो तुम जो अब भूखे हो, क्योंकि त्रिप्त किये जाओगे, धन्य हो तुम जो अब रोते हो, क्योंकि हसोगे, धन्य हो तुम जब मनुष्य के पुत्र के कारण, लोग तुमसे बैर और तुम्हें निकाल देंगे और तुम्हारी निंदा करेंगे और तुम्हारा नाम बुरा जानकर काठ देंगे उस दिन अनन्दित होकर उचलना क्योंकि देखो तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा प्रतिफल है उनके बाप दादे भविष्च द्वक्ताओं के साथ भी वैसा ही किया करते थे परन्तु हाए तुम्हार जो धनवान हो क्योंकि तुम अपनी शान्ती पाचुके हाए तुम्हार जो अब त्रिप्त हो क्योंकि भूके होगे हाई तुम पर जो अब हसते हो क्योंकि शोक करोगे और रोगे हाई तुम पर जब सब मनुष्य तुमें भला कहें क्योंकि उनके बाप दादे जूटे भविश्य द्वक्ताओं के साथ भी ऐसा ही किया करते थे परन्तु मैं तुम सुनने वालों से कहता हो अपने शत्रूँं से प्रेन रखो जो तुम से बैर करें उनका भला करो जो तुमें इसराब दें उनको आशीश दो जो तुम्हारा अपमान करें, उनके लिए प्रार्थना करो, जो तेरे एक गाल पर थपड मारे, उसकी और दूसरा भी फेर दे, और जो तेरी दोहर चीन ले, उसको कुर्टा लेने से भी न रोक, जो कोई तुझ से मांगे, उसे दे, और जो तेरी वस्तु चीन ले, उससे न म जैसा तुम चाहते हो, कि लोग तुम्हारे साथ करें, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो, यदि तुम अपने प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखो, तो तुम्हारी क्या बढाई? क्योंकि प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखते हैं, और यदि तुम अपने भलाई करने वालों ही के साथ भलाई करते हो, तो तुम्हारी क्या बढाई? कि क्यूं प्रेम रखने वालों के साथ प्रेम रखते हैं, यदि तुम उन्हें उधार दो, जिनसे फिर पाने की आशा रखते हूं, तो तुम्हारी क्या बड़ाई, क्यूंकि पापी पापियों को उधार देते हैं, कि उतना ही फिर पाहें, परन अपने शत्रूँं से प्रेम रखो, और भलाई करो, और फिर पाने की आस न रखकर, उधार दो, तुम्हारे लिए बड़ा फल होगा, और तुमहारा पिता दयावंत है वैसे ही तुम भी दयावंत बनो। दोश मत लगाओ तुम पर भी दोश नहीं लगाया जाएगा। दोशी न ठहराओ तुम भी दोशी नहीं ठहराए जाओगे। ख्शमा करो तो तुम्हारी भी ख्शमा की जाएगी, दिया करो तो तुम्हें भी दिया जाएगा। लोग, पूरा नाप दबा दबा कर और हिला हिला कर और उभरता हुआ, तुम्हारी गोद में डालेंगे। क्योंकि जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुमारे लिए भी नापा जाएगा। फिर उसने उनसे एक द्रिश्टांत कहा। क्या अंधा अंधे को मार्ग बता सकता है? क्या दोनों गड़हे में नहीं गिरेंगे? चेला अपने गुरू से बड़ा नहीं परन्तु जो कोई सिद्ध होगा वो अपने गुरू के समान होगा। तु अपने भाई की आख के तिनके को क्यूं देखता है? और अपनी ही आख का लठा तुझे नहीं सूझता। और जब तु अपनी ही आख का लठा नहीं देखता, तो अपने भाई से कैसे कह सकता है? हे भाई ठहर जा तेरी आँख से तिनके को निकाल दूँ हे कप्टी पहले अपनी आँख से लठा निकाल तब जो तिनका तेरे भाई की आँख में है भली भांती देख कर निकाल सकेगा कोई अच्छा पेड नहीं जो निकम्मा फल लाए और न तो कोई निकम्मा पेड है जो अच्छा फल लाए हर एक पेड अपने फल से पहचाना जाता है क्योंकि लोग जाडियों से अंजीर नहीं तोडते और न जड़ बेरी से अंगूर भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बाते निकालता है और बुरा मनुष्य अपने मन के बुरे भंडार से बुरी बाते निकालता है क्योंकि जो मन में भरा है वही उसके मुह पर आता है जब तुम मेरा कहना नहीं मानते तो क्यों मुझे हे प्रभू, हे प्रभू कहते हो जो कोई मेरे पास आता है और मेरी बाते सुनकर उन्हें मानता है मैं तुम्हें बताता हूँ कि वो किसके समान है वो उस मनुष्य के समान है जिसने घर बनाते समय भूमी गहरी खोद कर चक्तान पर नेव डाली और जब बाड आई तो धारा उस पर लगी परन्तु उसे हिला न सकी क्योंकि वो पक्का बना था परन्तु जो सुनकर नहीं मानता वो उस मनुष्य के समान है जिसने मिट्टी पर बिना नेव का घर बनाया जब उस पर धारा लगी तो वो तुरंत गिर पड़ा और गिर कर सत्या नाश हो गया अध्याय साथ जब वो लोगों को अपनी सारी बातें सुना चुका तो कफर नहूम में आया और किसी सूबेदार का एक दास जो उसका प्रिये था बिमारी से मरने पर था उसने यीशू की चर्चा सुनकर यहूदियों के कई पुर्णियों को उससे ये बिनती करने को उसके पास भेजा कि आकर उसके दास को चंगा करे वे यीशू के पास आकर उससे बड़ी बिनती करके कहने लगे वे इस योग्य है कि उसके लिए ये करे क्योंकि वे हमारी जाती से प्रेम रखता है और उसी ने हमारे आराध्रालय को बनाया है येशू उनके साथ साथ चला पर जब वो घर से दूर ना था तो सूबेदार ने उसके पास कई मित्रों के द्वारा कहला भेजा हे प्रभू दुख ना उठा मैं इस योग्य नहीं कि तू मेरी छत के तले आए इसी कारण मैंने अपने आप को इस योग्य भी न समझा कि तेरे पास आऊँ पर वचन ही कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा मैं भी पराधीन मनुष्य हूँ और सिपाही मेरे हाथ में है जब एक को कहता हूँ जा तो वो जाता है और दूसरे से कहता हूँ आ तो आता है और अपने किसी दास को के ये कर तो वो उसे करता है ये सुनकर येशू ने अचमभा किया और उसने मू फेर कर उस भीर से जो उसके पीछे आ रही थी कहा मैं तुम से कहता हूँ कि मैंने इसराइल में भी ऐसा विश्वास नहीं पाया और भेजे हुए लोगों ने घर लोटकर उस दास को चंगा पाया थोड़े दिन के बाद वो नाइन नाम एक नगर को गया उसके चेले और बड़ी भीड भी उसके साथ जा रही थी जब वो नगर के फाटक के पास पहुचा तो देखा कि लोग एक मुर्दे को बाहर लिये जा रहे थे वो अपनी मा का एकलोता पुत्र था और वो विद्वा थी नगर के बहुत से लोग उसके साथ थे उसे देखकर प्रभू को तरस आया और उससे कहा मत रो तब उसने पास आकर अर्थी कुछ हुआ और उठाने वाले ठैर गए तब उसने कहा हे जवान मैं तुझसे कहता हूँ उठ तब वो मुर्दा उठ पैठा और बोलने लगा और उसने उसे उसकी मा को सौप दिया इससे सब पर भैचा गया और वे परमेश्वर की बढ़ाई करके कहने लगे की हमारे पीश में एक बड़ा भविश्य द्वत्ता उठा है और परमेश्वर ने अपने लोगों पर कृबा दश्टी की है उसके विशे में ये बात सारे यहूदिया और आसपास के सारे देश में फैल गई यहन्ना को उसके चेलों ने इन सब बातों का समचार दिया तब यहन्ना ने चेलों में से दो को बुला कर प्रभू के पास ये पूछने के लिए भेजा कि क्या आने वाला तु ही है या हम किसी और दूसरे की बाट देखे उन्होंने उसके पास आकर कहा यहन्ना बब्तिस्मा देने वाले ने हमें तेरे पास ये पूछने को भेजा है कि क्या आने वाला तु ही है या हम दूसरे की बाट जो है उसी घड़ी उसने बहुतों को बीमारियों और पीडाओं और दुस्ट आत्माओं से छुड़ाया और उसने बहुत से अंधों को आखें दी और उनसे कहा जो कुछ तुमने देखा और सुना है जाकर युहन्ना से कह दो अंधे देखते हैं लंगडे चलते फिरते हैं कोडी शुद्ध किये जाते हैं बहरे सुनते हैं, मुर्दे जिलाए जाते हैं, और कंगालों को सुसमाचार सुनाया जाता है, धन्य है वो, जो मेरे कारण ठोकर नखाए। जब यूहन्ना के भेजे हुए लोग चल दिये, तो यीशु यूहन्ना के विशे में लोगों से कहने लगा, तुम जंगल में क्या देखने गए थे, क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को, तो फिर तुम क्या देखने गए थे, क्या कोमल वस्त्र पहिने हुए मनुष्य को, देखो जो भड़कीला वस्त्र पहिनते और सुख विलास से रहते हैं, वेराज भवनों में रहते हैं, तो फिर क क्या देखने गए थे, क्या किसी भविश्य द्वक्ता को? हाँ मैं तुमसे कहता हूं, बरन भविश्य द्वक्ता से भी बड़े को, यह वही है जिसके विशय में लिखा है, देख मैं अपने दूत को तेरे आगे भेशता हूं, जो तेरे आगे मार्ग सीधा करेगा, मैं तुम पर जो परमेश्वर के राज्य में छोटे से छोटा है वो उससे भी बड़ा है और सब साधारण लोगों ने सुनकर और चुंगी लेने वालों ने भी युहन्ना का बप्तिस्मा लेकर परमेश्वर को सच्चा मान लिया पर फरीसियों और व्यवस्थापकों ने उससे बप्तिस्मा न लेकर परमेश्वर की मनसा को अपने विशय में टाल दिया सो मैं इस युग के लोगों की उपमा किस से दूँ वे किस के समान हैं वे उन बालकों के समान हैं जो बाजार में बैठे हुए एक दूसरे से पुकार कर कहते हैं हमने तुम्हारे लिए बांसुरी बजाई और तुम नार नाचे हमने विलाप किया और तुम नरोएं क्योंकि युहन्ना बप्तिस्मा देने वाला, न रोटी खाता आया, न दाखरस पीता आया, और तुम कहते हो, उसमें दुष्टात्मा है, मनुष्य का पुत्र, खाता पीता आया है, और तुम कहते हो, देखो, पेटू और प्यकड मनुष्य, चुंगी लेने वालों और पाप पिर किसी फरीसी ने उससे बिनिती की मेरे साथ भोजन कर सो वो उस फरीसी के घर में जाकर भोजन करने बैठा और देखो उस नगर की एक पापनी स्त्री ये जानकर कि वो फरीसी के घर में भोजन करने बैठा है संग मरमर के पात्र में इत्र ले कर आई वो रोती हुई उसके पाउं के पास पीछे खड़ी होकर उसके पाउं को आस्मों से भिगोने और अपने सिर के बालों से पोचने लगे उसने उसके पाउं बार बार चूम कर उन पर इत्र मला ये देखकर वो फरीसी जिसने उसे बोलाया था अपने मन में सोचने लगा यदि वो भविश्यत वक्ता होता तो जान जाता कि ये जो उसे च्छू रही है कौन और कैसी स्त्री है क्योंकि वो तो पापी नहीं है ये जानकर येशू ने उससे कहा ये शमोन मुझे तुझ से कुछ कहना है वो बोला एक रूप कह किसी महाजन के दो देंदार थे एक पांच सो और दूसरा पचास दिनार धारता था जब उनके पास पटाने को कुछ न रहा तो उसने दोनों को क्षमा कर दिया उनमें से कौन उससे अधिक प्रेम रखेगा शमोन ने उत्तर दिया मेरी समझ में वो जिसका उसने अधिक छोड़ दिया उसने उससे कहा तुने ठीक विचार किया है और उस इस्त्री की ओर फिर कर उसने शमोन से कहा क्या तु इस स्त्री को देखता है मैं तेरे घर में आया परन्तु तूने मेरे पाउं धोने के लिए बानी न दिया पर इसने मेरे पाउं आंसुओं से भिगाए और अपने बालों से पोचा तूने मुझे चूमा न दिया पर जब से मैं आया हूं तब से इसने मेरे पावों का चूमना न छोड़ा, तूने मेरे सिर पर तेल नहीं मला, पर इसने मेरे पावों पर इत्र मला है, इसलिए मैं तुझ से कहता हूँ, इसके पाप जो बहुत थे क्षमा हुए, क्योंकि इसने बहुत प्रेम किया, पर जिसका थोड़ा क्षमा हुआ थोड़ा प्रेम करता है और उसने सथी से कहा तेरे पाप इख्मा हुए तप जो लोग उसके साथ भोजन करने बैठे थे वे अपने अपने मन में सोचने लगे यह कौन है जो पापों के भी इख्मा करता है पर उसने सथे कहा तेरे विश्वास ने तुझे बचा लिया है। कुशल से चली जा। सुसमाचार सुनाता हुआ फिरने लगा। और वे बारे उसके साथ थे। और कितनी इस्त्रियां भी जो दुष्टात्माओं से और बीमारियों से छुड़ाई गई थी। वे ये हैं मरियम जो मगदलीनी कहलाती थी। जिसमें से साथ दुष्टात्माएं निकली थी। और हैर देश के भंडारी, खोजा की पतनी, युवन्ना और सुसन्ना और बहुत सी और इस्त्रियां ये तो अपनी संपत्ती से उसकी सेवा करती थी। जब बड़ी भीड इकठी हुई और नगर-नगर के लोग उसके पास चले आते थे। तो उसने द्रिश्टांत में कहा एक बोने वाला बीज बोने निकला, बोते हुए कुछ मार्क के किनारे गिरा और रौंदा गया, और आकाश के पक्षियों ने उसे चुग लिया, कुछ चटान पर गिरा और उपजा, परंतु तरी न मिलने से सूख गया, कुछ ज़ाडियों के बीच में गिरा, और ज़ाडियों ने स साथ साथ बढ़कर उसे दबा लिया, और कुछ अच्छी भूमी पर गिरा, और उग कर सौ गुना फल लाया, ये कहकर उसने उचे शब्द से कहा, जिसके सुनने के कान हो, वो सुन ले, उसके चेलों ने उससे पूछा, ये दृष्टान क्या है, उसने कहा, तुमको परमेश परमेश्वर के राज्य के भेदों की समझ दी गई है, पर औरों को दृष्टान्तों में सुनाया जाता है, इसलिए, कि वे देखते हुए भी न देखें, और सुनते हुए भी न समझें, दृष्टांत ये है, बीज तो परमेश्वर का वचन है मार्ग के किनारे के वे हैं जिन्होंने सुना तब शैतान आकर उनके मन में से वचन उठा ले जाता है कहीं ऐसा न हो कि वे विश्वास करके उधार पाएं चटान परके वे हैं कि जब सुनते हैं तो आनंद से वचन को ग्रहन तो करते हैं परन्तु जड़ न पकड़ने से वे थोड़ी देर तक विश्वास रखते हैं और परिक्षा के समय बहक जाते हैं जो ज़ाडियों में गिरा सुवे हैं जो सुनते हैं पर होते होते चिंता और धन और जीवन के सुख विलास में फस जाते हैं और उनका फल नहीं पकता पर अच्छी भूमी में के वे हैं जो वचन सुनकर भले और उत्तम मन में संभाले रहते हैं और धीरज से फल लाते हैं कोई दिया वार के बरतन से नहीं छिपाता और न खाट के नीचे रखता है परन्तु दीवट पर रखता है कि भीतर आने वाले प्रकाश पाएं कुछ छिपा नहीं जो प्रकट न हो और न कुछ गुप्त है जो जाना न जाये और प्रकट न हो इसलिए चौकस रहो की तुम किस रीती से सुनते हो क्योंकि जिसके पास है उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं है उससे वो भी ले लिया जाएगा जिसे वो अपना समझता है उसकी माता और उसके भाई उसके पास आए पर भीड के कारण उससे भीट ना कर सके और उससे कहा गया तेरी माता और तेरे भाई बाहर खड़े हुए तुझसे मिलना चाहते हैं उसने उत्तर में उनसे कहा मेरी माता और मेरे भाई ये ही है जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं। फिर एक दिन वो और उसके चेले नाव पर चड़े और उसने उनसे कहा आओ जील के पार चलें। सो उन्होंने नाव खोल दी पर जब नाव जल रही थी तो वो सो गया और जील पर आण्धी आई और नाव पानी से भानने लगी और वे जो खिन में थी तब उन्होंने पास आकर उसे जगाया और कहा तब उसने उठकर आण्धी को और पानी की लहरों को डाटा और वे थम गए और शांती हो गए और उसने उनसे कहा तुम्हारा विश्वास कहा था पर वे डर गए और अचमवित होकर आपस में कहने लगे यह कौन है जो आंधी और पानी को भी आग्या देता है और वे उसकी मानते हैं फिर वे गिरा सेनियों के देश में पहुँचे जो उस पार गलील के सामने है जब वो किनारे पर उत्रा तो उस नगर का एक मनुश्य उसे मिला उसमें दुश्टात्माई थी और बहुत दिनों से वो ना कपड़े पहनता था और ना घर में रहता था बरन कबरों में रहा करता था वो येशु को देखकर चिलाया और उसके सामने गिरकर उंचे शब्द से कहा क्योंकि वो उस अशुद आत्मा को उस मनुश्य में से निकालने की आग्या दे रहा था इसलिए कि वो उस पर बार-बार प्रबल होती थी और यद्दपी लोग उसे सांकलों और बेडियों से बानते थे तो भी वो बंधनों को तोड़ डालता था और दुस्ट आत्मा उसे जंगल में भगाय फिरती थी यिशु ने उससे पूछा तेरा क्या नाम है उसने कहा क्योंकि बहुत दुस्ट आत्माएं उसमें पैठ गई थी और उन्होंने उससे बिनिती की वहाँ पहाड पर सुरों का एक बड़ा जुन्ड चर रहा था सो उन्होंने उससे बिनिती की अमें उन्हें पैठ ने दे सो उसने उन्हें जाने दिया तब दुस्ट आत्माएं उस मनुष्य से निकल कर सुरों में गई थी और वो जुन्ड कडाडे पर से जपट कर जील में जा गिरा और डूब मरा चरवाहे ये जो हुआ देखकर भागे और नगर में और गाओं में जाकर उसका समाचार दिया और लोग ये जो हुआ था उसे देखने को निकले और येशू के पास आकर जिस मनुष्य से दुस्तात्मा निकली थी उसे येशू के पाओं के पास कपड़े पहने और सचेत बैठे हुए पाकर डर गए और देखने वालों ने उनको बताया कि वो दुस्तात्मा का सताया हुआ मनुष्य किस प्रकार अच्छा हुआ तब गिरासेनियों के आसपास के सब लोगों ने येशु से बिनती की क्योंकि उन पर बड़ा भैच हा गया था सो वो नाव पर चड़कर लोट गया जिस मनुष्य से दुस्तात्माय निकली थी वो उनसे बिनती करने लगा मुझे अपने साथ रहने दे परन्तु येशु ने उसे विदा करके कहा अपने घर को लोट जा और लोगों से कह दे कि परमेश्वर ने तेरे लिए कैसे बड़े-बड़े काम किये है वो जाकर सारी नगर में प्रचार करने लगा कि येशु ने उसके लिए कैसे बड़े-बड़े काम किये जब येशु लोट रहा था, तो लोग उससे आनंद के साथ मिले, क्योंकि वे सब उसकी बाट जो रहे थे, और देखो, याईर नाम एक मनुष्य, जो अराधनालय का सरडार था, आया, और येशु के पाउप पर गिर कर उससे बिनती करने लगा, मेरे घर चल, क्योंकि उसके बारे वर्ष की एकलोती बेटी थी, और वो मरने पर थी, जब वो जा रहा था, तब लोग उस पर गिरे पड़ते थे, और एक इस्त्री ने, जिसको बारे वर्ष से लोहु बहने का रोग था, और जो अपनी सारी जीवी का वैद्दियों के पीछे व्या कर चुकी थी, पर किसी के हाथ से चंगी ना हो सकी थी, पीछे से आकर, उसके बस्तर के आचल को छू लिया, और तुरंत उसका लोहु बहना थम गया, इस पर येशु ने कहा, मुझे किस ने चुआ, जब सब मुकरने लगे, तो पत्रस और उसके साथियों ने कहा, हे स कि मुझ में से सामर्थ निकली है, जब इस्तरी ने देखा, कि वो छिप नहीं सकती, तब कापती हुई आई, और उसके पाओं पर गिरकर, सब लोगों के सामने बताया, कि उसने किस कारण से उसे चुआ, और कैसे तुरंत चंगी हो गई, उसने उससे कहा, बेटी, तेरे वि सरदार के यहां से आकर कहा, तेरी बेटी मर गई, गुरू को दुख ना दे, यिशु ने सुनकर उसे उत्तर दिया, मत दर, किवल विश्वास रख, तो वो बच जाएगी, घर में आकर, उसने पतरस, और युहन्ना, और याकूर, और लड़की के माता-पिता को छोड़, औ और किसी को अपने साथ भीतर आने ना दिये, और सब उसके लिए रूपीट रहे थे, परंतु उसने कहा, रू मत, वो मरी नहीं, परंतु सो रही है, वे ये जानकर के मर गई है, उसकी हसी करने लगे, परंतु उसने उसका हाथ पकड़ा, और पुकार कर कहा, ये लड़की, तब उसके प्राण फिर आये, और वो तुरंत उठ खड़ी हुई, तब उसने आज्या दी, कि उसे कुछ खाने को दिया जाए, उसके माता पिता चकित हुए, परंतु उसने उन्हें चिताया, कि ये जो हुआ है, किसी से ना कहना, अध्याय नौ, फिर उसने बारहों को बुला कर, उन्हें सब दुष्टात्माओं और बीमारियों को दूर करने की सामर्थ और अधिकार दिया, और उन्हें परमेश्वर के राज्ये का प्रचार करने, और बीमारों को अच्छा करने के लिए बेजा, उसने उनसे कहा, मार्ग के लिए कुछ न लेन, न तोलाठी, न जोली, न रोटी, न रुपय, और न दो दो कुर्ते, और जिस किसी घर में तुम उतरो, वहीं से विदा हो, जो कोई तुमें ग्रहन न करे, उस नगर से निकलते हुए, अपने पावों की धूल, जाड डालो, कि उन पर गवाही हो, परन्तु हेरो देश ने कहा, यहुन्ना का तो मैंने सिर्कटवाया, अब ये कौन है, जिसके विशे में ऐसी बाते सुनता हूँ, और उसने उसे देखने की इच्छा की, फिर प्रेरितों ने लोटकर जो कुछ उन्होंने किया था, उसको बता दिया, और वो उन्हें अलग करके, बैत सैदा नाम एक नगर को ले गया, यह जानकर भीड उसके पीछे हो ली, वो आनन्द के साथ उनसे मिला, और उनसे प्रमेश्वर के राज्ये की बाते करने लगा, और जो चंगे होना चाहते थे, उन्हें उसने चंगा किया, जब दिन ढ़नने लगा, तो बारहों ने आकर उससे कहा, भीड को विदा कर, कि चारों और के गामों और बस्तियों में जाकर टिके, और भोजन का उपाई करे, क्योंकि हम यहां सुनसान जगा में हैं, उसने उनसे कहा, तुम ही उन्हें खाने को दो, उन्होंने कहा, हमारे पास पांच रोटियां, और दो मशली को छोड़ कर और कु ज़न मोल ले, तो हो सकता है, वे लोग तो पांच हजार पुरुशों के लगभग थे, तब उसने अपने चेलों से कहा, उन्हें पचास पचास करके, पांटी पांटी बैठा दो, उन्होंने ऐसा ही किया, और सब को बैठा दिया, तब उसने वे पांच रोटियां, और दो म खाकर त्रिप्थ हुए, और बचे हुए टुकडों से बारे टोकरी भरकर उठाई, जब वो एकांट में प्रार्थना कर रहा था, और चेले उसके साथ थे, तो उसने उन्हें से पूछा, लोग मुझे क्या कहते हैं, उन्होंने उत्तर दिया, युहन्ना बबतिस्मा देने मुझे क्या कहते हो, पत्रस ने उत्तर दिया, परमेश्वर का मसी, तब उसने उन्हें चिताकर कहा, ये किसी से न कहना, और उसने कहा, मनुष्य के पुत्र के लिए अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए, और पुर्निये और महायाजक और शास्त्री उसे तुच्छ कर मार डाले, और वो तीसरे दिन जी उठे, उसने सबसे कहा कि, यदि कोई मेरे पीछे आना चाहे, तो अपने आपका इंकार करे, और प्रती दिन अपना क्रूस उठाए हुए मेरे पीछे हो ले, क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहेगा, वो उसे खोएगा, परन्तु जो कोई मेरे लिए अपना प्राण खोएगा, वही उसे बचाएगा, यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपना प्राण खोदे या उसकी हानी उठाए, तो उसे क्या लाब होगा, जो कोई मुझ से और मेरी बातों से लज जाएगा, मनुष्य का पुत्र भी जब अपनी और अपने पिता की और पवित्र स्वर्ग दूतों की महिमा सहित आएगा, तो उसे लज जाएगा, मैं तुम से सच कहता हूँ, जो यहां खड़े हैं, उनमें से कोई कोई ऐसे हैं, कि जब तक परमेश्वर का राज्य न देख लें, तब तक मृत्यू का स्वाद न चखेंगे। इन बातों के कोई आठ दिन बाद, वो पतरस, युहन्ना और याकूब को साथ लेकर प्रार्थना करने के लिए पहाड पर गया, जब वो प्रार्थना करे रहा था, तो उसके चेहरे का रूप बदल गया, और उसका वस्त्र श्वेद होकर चमकने लगा, और देखो, मूसा और एलिया, ये दो पुरुष उसके साथ बातें कर रहे थे, ये महिमा सैत दिखाई दिये, और उसके मरने की चर्चा कर रहे थे, जो यरुशले में होने वाला था, पतरस और उसके साथ ही नीन से भरे थे, और जब सचेत हुए, तो उसकी महिमा को और उन दो पुरुषों को, जो उसके साथ खड़े थे, देखा, जब वे उसके पास से जाने लगे, तो पतरस ने यूशू से कहा, हे सौमी, हमारा यहां रहना भला है, हम तीन मंडब बनाएं, एक तेरे लिए, एक मूसा के लिए, और एक एलिया के लिए, वो जानता ना था, कि क्या कह रहा है, वो ये कही रहा था, कि एक बादल ने आका निचा लिया, और जब वे उस बादल से घिरने लगे, तो तर गए उस बादल में से ये शब्द निकला, वो मेरा पद्र और मेरा चुना हुआ है, इसकी सुनो, ये शब्द होते ही, येशु अकेला पाया गया, वे चुप रहे, और जो कुछ देखा था, उसकी कोई बात उन दिनों में किसी से ना कही, दूसरे दिन, जब वे पहार से उतरे, तो एक बड़ी भीड उससे आ मिली, और देखो, भीड मैंसे एक मनुष्य ने चिल्ला कर कहा, ए गुरू, मैं तुससे बिन्ती करता हूँ, मेरे पुत्र पर कृपाद रिष्टि कर, क्योंकि वो मेरा इकलाता है, देख, एक दुष्टात्मा उसे पकरता है, और वो एक आएक चिल्ला उड़ता है, और वो उसे ऐसा मरोडता है, कि वो मुँ में फेन भरलाता है, और उसे कुचल कर कठनाई से छोडता है, मैंने तेरे चेलों से बिन्ती की, क्यों से निकाले हैं, परंतु वे ना निकाल सके, येशु ने उत्तर दिया, हे अविश्वासी और हटीले लोगो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा, और तुम्हारी सहूंगा, अपने पुत्र को य वो आही रहा था, कि दुष्ट आत्मा ने उसे पटक कर मरोडा, परंतु येशु ने अशुद आत्मा को डाटा, और लड़के को अच्छा करके उसके पिता को सौप दिया, तब सब लोग परमेश्वर की महा सामर्थ से चकित हुए, जब सब लोग उन सब कामों से जो वो क मनुष्य का पुत्र, मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाने को है, परंतु वे इस बात को ना समझते थे, और वो उन से छिपी रही, कि वे उसे जानने ना पाए, और वे इस बात के विशे में उससे पूछने से डरते थे, फिर उनमें ये विवाद होने लगा, कि उन में बड़ा कौन है यिशु ने उनके मन का विचार जान लिया और एक बालक को लेकर अपने पास खड़ा किया और उनसे कहा जो कोई मेरे नाम से इस बालक को ग्रहन करता है वो मुझे ग्रहन करता है और जो कोई मुझे ग्रहन करता है वो मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है क्योंकि जो तुम में सबसे छोटे से छोटा है वही बड़ा है तब युहन्ना ने कहा हे सौमी हमने एक मनश्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा और हमने उसे मना किया क्योंकि वो हमारे साथ होकर तेरे पीछे नहीं हो लेता यिशु ने उससे कहा, उसे मना मत करो, क्योंकि जो तुम्हारे विरोध में नहीं, वो तुम्हारी ओ रहे जब उसके उपर उठाए जाने के दिन पूरे होने पर थे, तो उसने यरुशलेम को जाने का द्रिड निश्चे किया और उसने अपने आगे दूत भेजे, वे सामरियों के एक गाउं में गए कि उसके लिए जगह तैयार करे, परन्तु उन लोगों ने उसे उतरने ना दिया, क्योंकि वो यरुशलेम को जा रहा था ये देखकर उसके चेले याकूब और युहन्ना ने कहा, हे प्रभू, क्या तु चाहता है कि हम आग्या दें कि आकाश से आग गिरकर उन्हें भस्म कर दें? परन्तु उसने फिरकर उन्हें डाटा और कहा, तुम नहीं जानते कि तुम कैसी आत्मा के हो, मनुष्य का पुत्र लोगों के प्राणों को नाश करने नहीं, वरन बचाने के लिए आया है। तब वे किसी और गाउं में चले गए, जब वे मार्ग में जा रहे थे, तो किसी ने उससे कहा, जहां जहां तु जाएगा, मैं तेरे पीछे हो लूँगा। यिश्व ने उससे कहा, लोमडियों के भट और आकाश के पक्षियों के बसेरे होते हैं, पर मनुष्य के पुत्र को सर धरने की भी जगा नहीं। उसने दूसरी से कहा, मेरे पीछे हो ले। उसने कहा, ये प्रभु, मुझे पहले जाने दे कि अपने पिता को गार दूँ। उसने उससे कहा, मरे हुओं को अपने मुर्दे गार ने दे, पर तू जाकर परमेश्वर के राज्य की कथा सुना। एक और ने भी कहा, ए प्रभु, मैं तेरे पीछे हो लूँगा, पर पहले मुझे जाने दे कि अपने घर के लोगों से विदा हो आउं। ये शु ने उससे कहा, जो कोई अपना हाथ हल पर रखकर पीछे देखता है, वो परमेश्वर के राज्य के योग्य नहीं। अध्याय दस इन बातों के बाद प्रभु ने सत्तर और मनुष्य नियुक्त किये, और जिस जिस नगर और जगय को वो स्वयम जाने पर था, वहाँ उन्हें दोदो करके अपने आगे भेजा, उसने उनसे कहा, पक्के खेत बहुत हैं, परंतु मजदूर थोड़े हैं, इसलिए खेत के स्वामी से बिनती करो, कि वो अपने खेत काटने को मजदूर भेज़ दे, जाओ देखो, मैं तुम्हें भेडों की नाई भेडियों के बीच में भेजता हूं, इसलिए ना बटुआ, ना जोला, ना जूते लो, और ना मार्ग में किसी को नमस्कार करो, जिस किसी घर में जाओ, पहले कहो, इस घर का कल्यान हो, यदि वहां कोई कल्यान के योग्य होगा, तो तुम्हारा कल्यान उस पर ठहरेगा, नहीं तो तुम्हारे पास लोट आएगा, उसी घर में रहो, और जो कुछ उनसे मिले, वही खाओ, पियो, क्योंकि मजदूर को अपनी मजदूरी मिलनी चाहिए, घर घर न फिरना, जिस नगर में जाओ, और वहां के लोग तुम्हारा स्वागत करें, तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए, वही खाओ, वहां के बीमारों को जंगा करो, और उनसे कहो, परमेश्वर का राज् परन्तु जिस नगर में जाओ, और महां के लोग तुम्हे ग्रहन न करें, तो उसके बाजारों में जाकर कहो, तुम्हारे नगर की धूल भी, जो हमारे पाओं में लगी है, हम तुम्हारे सामने जाड़ देते हैं, तो भी ये जान लो, कि परमेश्वर का राज्य तुम्हा सदोम की दशा सहने योग्य होगी, हाए खुराजीन, हाए बैच सैदा, जो सामर्थ के काम तुम्हे किये गए, यदि वे सूर और सैदा में किये जाते, तो ताट ओड़ कर और राख में बैठ कर वे कब के मन फिराते, न्याय के दिन तुम्हारी दशा से सूर और सैदा की द दशा सहने योग्य होगी, और हे कफर नहूं, क्या तु स्वर्ग तक उचा किया जाएगा, तू तो अधो लोग तक नीचे जाएगा, जो तुम्हारी सुनता है, वो मेरी सुनता है, और जो तुम्हे तुछ जानता है, वो मुझे तुछ जानता है, और जो मुझे तुछ ज वो मेरे भेजने वाले को तुछ जानता है। वे सत्तर आनंद से लोट कर कहने लगे। हे प्रभू, तेरे नाम से दुष्टात्मा भी हमारे बश्च में है। उसने उनसे कहा। मैं शैतान को बिजली की नाई स्वर्ख से गिरा हुआ देख रहा था। देखो, मैंने तुम्हें सापों और विच्छुओं को रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ पर अधिकार दिया है। किसी वस्तु से तुम्हें कुछ हानी न होगी, तो भी इससे आनंदित मत हो। कि आत्मा तुम्हारे वश में है, परंतु इससे आनंदित हो की तुम्हारे नाम स्वर्ग पर लिखे है। उस घड़ी वो पवित्र आत्मा में होकर आनंद से भर गया और कहा। हे पिता, स्वर्ग और पृत्वी के प्रभू, मैं तेरा धन्यवात करता हूँ। कि तुने इन बातों को ग्यानियों और समझदारों से छिपा रखा और बालकों पर प्रकट किया। हे पिता, क्योंकि तुझे यही अच्छा लगा, मेरे पिता ने मुझे सब कुछ सौप दिया है, और कोई नहीं जानता कि पुत्र कौन है, केवल पिता, और पिता कौन है, ये भी कोई नहीं जानता, केवल पुत्र और वो जिस पर पुत्र उसे प्रकट करना चाहे। और चेलों की और फिरकर एकांत में कहा, धन्य हैं वे आँखें, जो ये बातें जो तुम देखते हो, देखती हैं, क्योंकि मैं तुम से कहता हूँ, बहुत से भविश्य द्वक्ताओं और राजाओं ने चाहा कि, जो बातें तुम देखते हो, देखें, पर न देखीं, और जो बातें तुम सुनते हो, सुनें, पर न सुनीं, और देखो एक व्यवस्तापक उठा, और ये कहकर उसकी परिक्षा करने लगा, हे गुरू, अनंत जीवन का वारिस होने के लिए मैं क्या करूँ, उसने उससे पूछा, व्यवस्ता में क्या लिखा है, तु कैसे पढ़ता है, उसने उत्तर दिया, प्रभू, अपने परमेश्वर से, अपने सारे मन, और अपने सारे प्राण, और अपनी सारी शक्ती, और अपनी सारी बुद्धी के साथ प्रेम रख, और अपने पढ़ोसी से, अपनी समान प्रेम रख, उसने उससे कहा, तुने ठीक उत्तर दिया, यही कर तो जीवित रहे परंतु उसने अपनी तई धर्मी ठैराने की इच्छा से येशु से पूछा, मेरा पड़ोसी कौन है? येशु ने उत्तर दिया, एक मनुष्य यरुशलेम से यरीहों को जा रहा था, डाकुओं ने घेर कर उसके कपड़े उतार लिये, और मार पीट कर उसे अद्मरा छोड़ कर चले गए, और ऐसा हुआ कि उसी मार्ग से एक याजक जा रहा था, परंतु उसे देख कतरा कर चला गया, इसी रीती से एक लेवी उस जगह पर आया, वो भी उसे देख कतरा कर चला गया, परंतु एक सामरी यात्री वहां आया, यात्री ने उसे देख कर दरस खाया, उसने पास आकर उसके घावों पर तेल और दाखरस डाल कर पट्टियां बांधी, और अपनी सवारी पर चड़ा कर उसे सराई में ले गया, और उसकी सेवा टहल की, दूसरे दिन उसने दो दिनार निकाल कर भट्यारे को दिये, और कहा इसकी सेवा टहल करना, और जो कुछ तेरा और लगेगा, वो मैं लोटने पर भर दूँगा, अब तेरी समझ में जो डाकूओं में घिर गया था, उन तीनों में से उसका पड़ोसी कौन ठहरा? उसने कहा, वही, जिसने उस पर तरस खाया, येशू ने उससे कहा, जा, तू भी ऐसा ही कर, जब वे जा रहे थे, तो वो एक गाउं में कैया, और मार्था नाम एक स्त्री ने उसे अपने घर में ठहराया, और मरियम नाम उसकी एक बहन थी, वो प्रभू के पाउं के पास बैठ कर उसका बचन सुन रही थी, मार्था सेवा करते करते घबरा गए, और उसके पास आकर कहने लगी, हे प्रभू, क्या तुझे कुछ भी सोच नहीं कि मेरी बहन ने मुझे सेवा करने के लिए अकेली ही छोड़ दिया है, उससे कहे कि मेरी सहायता करे, प्रभू ने उसे उत्तर दिया, मार्था, हे मार्था, तु बहुत बातों के लिए चिनता करती और घबराती है, प्रण्तु एक बात अवस्य है, और उस उत्तम भाग को मर्यम ने चून लिया है, जो उससे चिनाना जाएगा, फिर वो किसी जगए प्रार्थना कर रहा था, और जब वो प्रार्थना कर चुका, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे प्रभू, जैसे योहन्ना ने अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखलाया, वैसे ही हमें भी सिखा दे, उसने उनसे कहा और उसने उनसे कहा तुम में से कौन है कि उसका एक मित्र हो और वो आधी रात को उसके पास जाकर उससे कहे हे मित्र मुझे तीन रोटियां दे क्योंकि एक यात्री मित्र मेरे पास आया है और उसके आगे रखने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है और वो भीतर से उत्तर दे, मुझे दुख न दे, अब तो द्वार बंध है, और मेरे बालक मेरे पास बिछोने पर हैं, इसलिए मैं उठकर तुझे दे नहीं सकता, मैं तुमसे कहता हूँ यदि उसका मित्र होने पर भी उसे उठकर न दे, तो भी उसके लज्जा छोड़ कर, मांगने के कारण उसे जितनी आवशकता हो, उतनी उठकर देगा और मैं तुमसे कहता हूँ, मांगो तो तुम्हे दिया जाएगा, धूंडो तो तुम पाओगे, खट-खटाओ तो तुमारे लिए खोला जाएगा, क्योंकि जो कोई मांगता है, उसे मिलता है, और जो धूंडता है, वो पाता है, जो खट-खटाता है, उसके लिए खोला ज तुम में से ऐसा कौन पिता होगा, कि जब उसका पुत्र रोटी मांगे, तो उसे पत्थर दे, या मचली मांगे, तो मचली के बदले उसे साप दे, या अंडा मांगे, तो उसे बिच्छु दे, सो जब तुम बुरे होकर अपने लड़के वालों को अच्छी वस्तुएं देन चाहते हो, तो स्वर्गिय पिता अपने मांगने वालों को पवित्र आत्मा क्यों न देगा? फिर उसने एक गुंगी दुष्टात्मा को निकाला, जब दुष्टात्मा निकल गई, तो गुंगा बोलने लगा, और लोगों ने अचंभा किया, परंतु उन में से कितनों ने यह तो शैतान नाम दुष्टात्मा के प्रधान की सहता से दुष्टात्मा को निकालता है, और उने उसकी परिक्षा करने के लिए उससे आकाश का एक चिन्द मांगा, परंतु उसने उनके मन की बातें जानकर उनसे कहा, जिस राज्य में फूट होती है, वो राज्य उजड जाता है, और जिस घर में फूट होती है, वो नाश हो जाता है, यदि शैतान अपना ही विरोधी हो जाए, तो उसका राज्य क्यों कर बना रहेगा? तुम मेरे विशय में तो कहते हो कि ये शैतान की सहायता से दुष्टात्मा निकालता है। यदि मैं शैतान की सहायता से दुष्टात्माओं को निकालता हूं तो तुम्हारी संतान किसकी सहायता से निकालती है। इसलिए वे ही तुम्हारा न्याय चुकाएंगे परंतु यदि मैं परमेश्वर की सामर्थ से दुष्टात्माओं को निकालता हूँ तो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे पास आ पहुंचा जब पलवन्त मनुष्य हतियार बांदे हुए अपने घर की रखवाली करता है तो उसकी संपत्ती बची रहती है पर जब उससे बढ़कर कोई और पलवन्त चड़ाई करके उसे जीत लेता है तो उसके वे हतियार जिन पर उसका भरोसा था छीन लेता है और उसकी संपत्ती लूट कर बांट देता है जो मेरे साथ नहीं वो मेरे विरोध में है और जो मेरे साथ नहीं बटोरता वो बिथराता है जब अशुद आत्मा मनुष्य में से निकल जाती है तो सूखी जगहों में विश्राम धूनती फिरती है और जब नहीं पाती तो कहती है मैं अपने उसी घर में जहां से निकली थी लोट जाओंगी और आकर उसे जाड़ा बुहारा और सजा सजाया पाती है तब वो जाकर अपने से और बुरी साथ आत्माओं को अपने साथ ले आती है और वे उसमें बैठ कर वास करती है और उस मनुष्य की पिछली दशा पहले से भी बुरी हो जाती है जब वो ये बातें कर ही रहा था तो भीड मैंसे किसी इस्त्री ने उचे शब्द से कहा धन्य है वो गर्ब जिसमें तू रहा और वे स्थन जो तूने चूसे उसने कहा हाँ परंतु धन्य वे हैं जो परमेश्वर का वचन सुनते और मानते हैं जब भेड एकठी होती जाती थी तो वो कहने लगा इस युक्के लोग बुरे हैं वे चिन ढूनते हैं पर युनुस के चिन को छोड़ कोई और चिन उन्हें न दिया जाएगा जैसा युनुस निन्वे के लोगों के लिए चिन ठहरा वैसा ही मनुष्य का पुत्र भी इस युक्के लोगों के लिए ठहरेगा दखिन की रानी न्याय के दिन इस समय के मनुष्यों के साथ उठकर उन्हें दोशी ठहराएगी क्योंकि वो सुलेमान का ज्यान सुनने को पृत्वी की छोर से आई और देखो यहाँ वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है निन्वे के लोग नियाय के दिन इस समय के लोगों के साथ खड़े होकर उन्हें दोशी ठहराएगे क्योंकि उन्होंने यूनुस का प्रचार सुनकर मन फिराया और देखो यहाँ वो है जो यूनुस से भी बड़ा है कोई मनुष्य दिया बार के तलगरे में या पैमाने के नीचे नहीं रखता परन्तु दीवट पर रखता है कि भीतर आने वाले उजियाला पाएं तेरे शरीर का दिया तेरी आँख है इसलिए जब तेरी आँख निर्मल है तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला है परन्तु जब वो बुरी है तो तेरा शरीर भी अंधेरा है इसलिए चौकस रहना जो उजियाला तुझ में है वो अंधेरा न हो जाए इसलिए यदि तेरा सारा शरीर उज्याला हो और उसका कोई भाग अंधेरा न रहे तो सब का सब ऐसा उज्याला होगा जैसा उस समय होता है जब दिया अपनी चमक से तुझे उज्याला देता है जब ये बातें कर रहा था तो किसी फरीसी ने उससे बिनती की और वो भीतर जाकर भोजन करने बैठा फरीसी ने ये देखकर अचमभा किया कि उसने भोजन करने से पहले सनान नहीं किया प्रभू ने उससे कहा हे फरीसियो तुम कटोरे और थाली को उपर उपर तो मांजते हो परंतु तुम्हारे भीतर अंधेरा और दुश्टता भरी है हे निर्बुध्यो जिसने बाहर का भाग बनाया क्या उसने भीतर का भाग नहीं बनाया परंतु हाँ भीतर वाली वस्तों को दान कर दो तो देखो सब कुछ तुम्हारे लिए शुद्ध हो जाएगा हे फरीसियो तुम पर हाए तुम पौदीने और सुदाब का और सब भांती के सागपात का दसवां अंश देते हो परंतु नयाय को और परमेश्वर के प्रेम को डाल देते हो चाहिए तो था कि इन्हें भी करते रहते और उन्हें भी न छोड़ते हे फरीसियो तुम पर हाए तुम आराधनालेयों में मुख्य आसन और बाजारों में नमस्कार चाहते हो हाए तुम पर क्योंकि तुम उन्छिपी कबरों के समान हो जिन पर लोग चलते हैं परंतु नहीं जानते तब एक व्यवस्थापक ने उसको उत्तर दिया हे गिरू इन बातों को कहने से तु हमारी निंदा करता है उसने कहा हे व्यवस्थापको तुम पर हाए तुम ऐसे बोज जिनको उठाना कठिन है मनुष्य पर लातते हो परंतु तुम आप उन बोजों को अपनी एक उंगली से भी नहीं चूते हाए तुम पर तुम उन भविश्य द्वक्ताओं की कबरे बनाते हो जिनहें तुमारे ही बाप दादों ने मार डाला था सु तुम गवाह हो और अपने बाप दादों के कामों में सम्मत हो क्योंकि उन्होंने तो उन्हें मार डाला और तुम उनकी कबरे बनाते हो इसलिए परमेश्वर की बुद्धी ने भी कहा है मैं उनके पास भविश्यद वकताओं और प्रेवितों को प्यजूंगे वे उनमें से कितनों को मार डालेंगे और कितनों को सताएंगे ताकि चितने भविश्यद वकताओं का लोहू जगत की उत्पती से बहाया गया है सबका लेखा इस युग के लोगों से लिया जाए हाबील की हत्या से लेकर जकर्याह की हत्या तर जो वेदी और मंदिर के बीच में खात किया गया मैं तुम से सच कहता हूँ उसका लेखा इसी समय के लोगों से लिया जाएगा हाई तुम व्यवस्थापकों पर तुमने ग्यान की कुंजी ले दो ली परन्तु तुमने आप ही प्रवेश नहीं किया और प्रवेश करने वालों को भी रोक दिया जब वो वहाँ से निकला तो शास्त्री और फरीसी बहुत पीछे पड़ गए और छेड़ने लगे कि वो बहुत सी बातों की चर्चा करें और उसकी घात में लगे रहे कि उसके मूँ की कोई बात तकड़ें अध्याए बारा इतने मैं जब हजारों की भीड लग गई यहाँ तक के एक दूसरे पर गिरे पड़ते थे तो वो सबसे पहले अपने चेलों से कहने लगा फरीसियों के कपट रूपी खमीर से चौकस रहना कुछ ठपा नहीं जो खोला न जाएगा और न कुछ छिपा है जो जाना न जाएगा इसलिए जो कुछ तुमने अंधेरे में कहा है वो उजाले में सुना जाएगा और जो तुमने कोठरियों में कानों कान कहा है वो कोठों पर प्रचार किया जाएगा परन्तु मैं तुमसे जो मेरे मित्र हो कहता हूँ जो शरीर को घात करते हैं परन्तु उसके पीछे और कुछ नहीं कर सकते उनसे मत डरो मैं तुमें चिताता हूँ कि तुमें किस से डरना चाहिए घात करने के बाद जिसको नरक में डालने का अधिकार है उसी से डरो वरन मैं तुमसे कहता हूँ उसी से डरो क्या दो पैसे की पाँच गौरईया नहीं बिखती तो भी परमेश्वर उनमें से एक को भी नहीं भूलता तुम्हारे सिर के सब बाल भी गिने हुए है सो डरो नहीं तुम बहुत गौरईयों से बढ़कर हो मैं तुमसे कहता हूँ जो कोई मनुष्यों के सामने मुझे मान लेगा उसे मनुष्य का पुत्र भी परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने मान लेगा परंतु जो मनुष्यों के सामने मुझे इनकार करे उसका परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने इंकार किया जाएगा जो कोई मनुष्य के पुत्र के विरोध में कोई बात कहे उसका वो अपराद क्षमा किया जाएगा परंतु जो पवित्र आत्मा की निंदा करे उसका अपराद क्षमा न किया जाएगा जब लोग तुम्हें सभाओं और हाकिमों और अधिकारियों के सामने ले जाएं, तो चिंता न करना कि हम किस रीती से या क्या उत्तर दें या क्या कहें, क्योंकि पवित्र आत्मा उसी घरी तुम्हें सिखा देगा कि क्या कहना चाहिए फिर भीड मेंसे एक ने उससे कहा, हे गुरू मेरे भाई से कह कि पिता की संपत्ति मुझे बांट दे, उसने उससे कहा, हे मनुष्य किसने मुझे तुम्हारा न्याई या बांटने वाला निउक्त किया है और उसने उनसे कहा चौकस रहो और हर प्रकार के लोब से अपने आपको बचाए रखो क्योंकि किसी का जीवन उसकी संपत्ती की वहुतायत से नहीं होता उसने उनसे एक द्रिश्टांत कहा किसी धनवान की भूमी में बड़ी उपज हुई तब वो अपने मन में विचार करने लगा मैं क्या करूँ क्योंकि मेरे यहां जगा नहीं जहां अपनी उपज इतियादी रखूँ और उसने कहा मैं ये करूँगा मैं अपनी बखरियां तोड़ कर उनसे बड़ी बनाऊंगा और वहां अपना सब अन्न और संपत्ती रखूँगा और अपने प्राण से कहूँगा प्राण तेरे पास बहुत वर्षों के लिए बहुत संपत्ती रखी है चैन कर, खापी, सुक से रख परन्तु परमेश्वर ने उससे कहा हे मुर्क, इसी रात तेरा प्राण तुझसे ले लिया जाएगा तब जो कुछ तूने इकठा किया है, वो किसका होगा? ऐसा ही वो मनुष्य भी है, जो अपने लिए धन बटोरता है परन्तु परमेश्वर की दृष्टी में धनी नहीं फिर उसने अपने चेलों से कहा इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ अपने प्राण की चिंता न करो कि हम क्या खाएंगे ना अपने शरीर की कि क्या पहनेंगे क्योंकि भोजन से प्राण और वस्त्र से शरीर बढ़कर है कौवों पर ध्यान दो वे न बोते हैं न काटते न उनके भंडार और न खत्ता होता है तो भी परमेश्वर उने पालता है तुम्हारा मुल्य पक्षियों से कहीं अधिक है तुम में से ऐसा कौन है जो चिन्ता करने से अपनी अवस्ता में एक घड़ी भी बढ़ा सकता है इसलिए यदि तुम सबसे छोटा काम भी नहीं कर सकते तो और बातों के लिए क्यों चिन्ता करते हो सोसन के पेड़ों पर ध्यान करो कि वे कैसे बढ़ते हैं कि सुलैमान भी अपने सारे विभव में उनमें से किसी एक के समान वस्त्र पहने हुए न था इसलिए यदि परमेश्वर मैधान की घास को जो आज है और कल भाड में जोंकी जाएगी ऐसा पहनाता है तो हे अल्प विश्वासियो वो तुमें क्यों न पहिनाएगा और तुम इस बात की खोज में न रहो कि क्या खाएंगे और क्या पिएंगे और न संदेह करो क्योंकि संसार की जातियां इन सब वस्तूओं की खोज में रहती है और तुम्हारा पिता जानता है कि तुम्हें इन वस्तूओं की आवशक्ता है परंतु उसके राज्य की खोज में रहो तो ये वस्तूओं भी तुम्हें मिल जाएंगी हे छोटे जुन्ड मत डर क्योंकि तुम्हारे पिता को ये भाया है कि तुम्हें राज्य दे अपनी संपत्ती बेच कर दान कर दो और अपने लिए ऐसे बटुए बनाओ जो पुराने नहीं होते अर्थात स्वर्ग पर ऐसा धन इकठा करो जो खठता नहीं जिसके निकत चोर नहीं जाता और कीडा नहीं बिगाडता क्योंकि जहां तुम्हारा धन है वहां तुम्हारा मन भी लगा रहेगा तुम्हारी कमरें बंधी रहें और तुम्हारे दिये जलते रहें और तुम उन मनुश्यों के समान बनो जो अपने स्वामी की बात देख रहे हों कि वो ब्याह से कब लोटेगा कि जब वो आकर द्वार खटखटाए तो तुरंत उसके लिए खोल दें धन्य हैं विदास जिन्हें स्वामी आकर जागते पाए मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो कमर बांद कर उन्हें भोजन करने को बैठाएगा और पास आकर उनकी सेवा करेगा यदि वो रात के दूसरे पहर या तीसरे पहर में आकर उन्हें जागते पाए तो विदास धन्य हैं परन्तु तुम ये जान रखो कि यदि घर का स्वामी जानता कि चोर किस घड़ी आएगा तो जागता रहता और अपने घर में सेंध लगने न देता तुम भी तयार रहो क्योंकि जिस घड़ी तुम सोचते भी नहीं उस घड़ी मनुष्य का पुत्र आजाएगा तब पत्रस ने कहा हे प्रभु क्या ये दृष्टांत तु हमी से ये सबसे कहता है तब हुने कहा ये विश्वास योग्य और बुद्धिमान भंडारी कौन है जिसका स्वामी उसे नौकर चाकरों पर सरदार ठहराए कि उन्हें समय पर सीधा दे धन्य है वो दास जिसे उसका स्वामी आकर ऐसा ही करते पाए मैं तुम से सच कहता हूँ वो उसे अपनी सब समपत्ती पर सरदार ठहराएगा परंतु यदि वो दास सोचने लगे कि मेरा स्वामी आने में देर कर रहा है और दासों और दासियों को मारने पीटने लगे और खाने पीने और प्यक्कड होने लगे तो उस दास का स्वामी ऐसे दिन जिसकी वो उसकी बाट जोता नहो और ऐसी घड़ी जिसे वो जानता नहो आएगा और उसे भारी ताड़ना देकर उसका भाग अविश्वासियों के साथ ठहराएगा वो दास जो अपने स्वामी की इच्छा जानता था पर तैयार न रहा और न उसकी इच्छा के अनुसार चला बहुत मार खाएगा परन्तु जो नहीं जानकर मार खाने के योग्य काम करे वो थोड़ी मार खाएगा इसलिए जिसे बहुत दिया गया है उससे बहुत मांगा जाएगा और जिसे बहुत सौपा गया है उससे बहुत मांगेंगे मैं पृत्वी पर आग लगाने आया हूँ और क्या चाहता हूँ केवल ये कि अभी सुलक जाती मुझे तो एक बप्तिस्मा लेना है और जब तक वो न हो ले तब तक मैं कैसी सकेती में रहूँगा क्या तुम समझते हो कि मैं पृत्वी पर मिलाप कराने आया हूँ मैं तुम से कहता हूँ नहीं बरन अलग कराने आया क्योंकि अब से एक घर में पाँच जन आपस में बैर रखेंगे तीन दो से और दो तीन से पिता पुत्र से और पुत्र पिता से बैर रखेगा मा बेटी से और बेटी मा से सास बहु से और बहु सास से बैर रखेगी और उस भेड से भी कहा जब बादल को पच्छिम से उठते देखते हो तो तुरंद कहते हो कि वर्शा होगी और ऐसा ही होता है और जब दख्छिना चलती देखते हो तो कहते हो कि लूह चलेगी और ऐसा ही होता है हे कप्टियो तुम धर्ती और आकाश के रूप में भेद कर सकते हो परन्तु इस युक के विशे में क्यूं भेद करना नहीं जानते और तुम आप ही निर्णे क्यूं नहीं कर लेते कि उचित क्या है जब तु अपने मुद्दई के साथ हाकिम के पास जा रहा है तो मार गही में उससे छूटने का यत्म कर ले ऐसा नहो कि वो तुझे नियाई के पास खीच ले जाए और नियाई तुझे प्यादे को सौपे और प्यादा तुझे बंदी ग्रह में डाल दे मैं तुम से कहता हूँ कि जब तक तु दमडी दमडी भर न देगा तब तक वहाँ से छूटने न पाएगा अध्याय तेरा उस समय कुछ लोग आ पहुँचे और उस से उन गलीलियों की चर्चा करने लगे जिनका लोहू पीलात उसने उनहीं के बलिदानों के साथ मिलाया था ये सुन उसने उन से उत्तर में ये कहा क्या तुम समझते हो कि ये गलीली और सब गलीलियों से पापी थे कि उन पर ऐसी विपत्ती पड़ी मैं तुम से कहता हूँ नहीं परन्तु यदि तुम मन न फिराओ तो तुम सब भी इसी रीती से नाश होगे या क्या तुम समझते हो कि वे अठारह जन जिन पर शिलोह का गुम्मट गिरा और वे दब कर मर गए यरूशलेम के और सब रहने वालों से अधिक अफरादी थे मैं तुम से कहता हूँ नहीं परन्तु यदि तुम मन न फिराओ तो तुम भी सब इसी रीती से नाश होगे फिर उसने ये द्रिश्टांत भी कहा किसी की अंगूर की बारी में एक अंजीर का पेड़ लगा हुआ था वो उसमें फल ढूनने आया परन्तु न पाया तब उसने बारी के रखवाले से कहा देख तीन वर्ष से मैं अंजीर के पेड़ में फल ढूनने आता हूँ परन्तु नहीं पाता इसे काट डाल, कि वो भूमी को भी क्यूं रोके रहे, उसने उसको उत्तर दिया, हे स्वामी, इसे इस वर्ष तो और रहने दे, कि मैं इसके चारों और खोद कर खाद डालू, सो आगे को फले तो भला, नहीं तो उसे काट डालना। सब्त के दिन वो एक अराधनाले में उपदेश कर रहा था, और देखो, एक इस्तरी थी, जिसे अठारा वर्ष से एक दुरबल करने वाली दोस्टात्मा लगी थी, और वो कुबड़ी हो गई थी, और किसी रीती से सीधी नहीं हो सकती थी, येशु ने उसे देख कर बुलाया और कहा, हे नारी, तु अपनी दुरबलता से छूट गई, तब उसने उस पर हाथ रखे, और वो तुरंत सिधी हो गई, और परमेश्वर की बढ़ाई करने लगी, इसलिए कि येशु ने सब्त के दिन उसे अच्छा किया था, अराधनाले का सरकार, रिसिया कर लोगों से कह चे दिन हैं जिन में काम करना चाहिए, तो उन्ही दिनों में आकर चंगे हो, परन्तु सब्त के दिन में नहीं, ये सुनकर प्रभू ने उत्तर दे कर कहा, हे कप्टियो, क्या सब्त के दिन तुम में से हर एक अपने बैल या गधे को थान से खोल कर पानी पिलाने नहीं ले जाता और क्या उचित न था कि ये स्त्री जो इबराहिम की बेटी है, जिसे शैतान ने 18 वर्ष से बांध रखा था, सब्त के दिन इस बंधन से छुडाई जाती। वो राई के एक दाने के समान है, जिसे किसी मनुष्य ने लेकर अपनी बारी में बोया, वो बढ़कर पेड़ हो गया और आकाश के पक्षियों ने उसकी डालियों पर बसेरा किया। वो नगर नगर और गाव गाव होकर उपदेश करता हुआ यरूशलेम की ओर जा रहा था। और किसी ने उससे पूछा, हे प्रभू, क्या उध्धार पाने वाले थोड़े हैं। उसने उससे कहा, सकेत द्वार से प्रवेश करने का यत्न करो, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि बहुतेरे प्रवेश करना चाहेंगे और न कर सकेंगे। जब घर का स्वामी उठकर द्वार बंद कर चुका हो, और तुम बाहर खड़े हुए, द्वार खट खटा कर कहने लगो, हे प्रभू, हमारे लिए खोल दे, और वो उत्तर दे, कि मैं तुम्हे नहीं जानता, तुम कहा के हो, तब तुम कहने लगोगे, कि हमने तेरे सामने खाया पिया, और तुने हमारे बाजारों में उपदेश किया, परन्तु वो कहेगा, मैं तुमसे कहता हूँ, मैं नहीं जा तुम कहां से हो, हे कुकरम करने वालो, तुम सब मुझसे दूर हो, वहां रोना और दाथ पीसना होगा। तुम इबराहिम और इसहाक और याकूब और सब भविश्य द्वकताओं को परमेश्वर के राज्य में बैठे और अपने आपको बाहर निकाले हुए देखोगे। कितने बिछले हैं वे प्रथम होंगे, और कितने जो प्रथम हैं वे पिछले होंगे। उसी घड़ी कितने फरीसियों ने आकर उसे कहा, यहां से निकल कर जला जा, क्योंकि हेरोधिस तुझे मार डाना चाता है। उसने उनसे कहा, जाकर उस लोम्री से कह दो, कि देख, मैं आज और कल दुष्टात्माओं को निकालता और बीमारों को चंगा करता हूं, और तीसरे दिन पूरा करूंगा, तो भी मुझे आज और कल और परसों चलना अवश्य है, क्योंकि हो नहीं सकता कि कोई भविश्य यरूशलेम के बाहर मारा जाए, हे यरूशलेम, हे यरूशलेम, तू जो भविश्य द्वक्ताओं को मार डालती है, और जो तेरे पास भेजे गए, उन्हें पत्थर वाह करती है, कितनी ही बार मैंने ये चाहा, कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंखों के नी देखो, तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजार छोड़ा जाता है, और मैं तुम से कहता हूँ, जब तक तुम न कहोगे कि धन्य है वो जो प्रभू के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे अध्याय चौदा फिर वो सब्द के दिन फरीसियों के सरदारों में से किसी के घर में रोटी खाने गया, और वे उसकी घात में थे, और देखो, एक मनुश्य उसके सामने था, जिसे जलंदर का रोग था, इस पर येशु ने व्यवस्थापकों और फरीसियों से कहा, क्या सब्द के दिन अच्छा करना उचित है, अत्वा नहीं, परंतु वे चुपचाप रहे, तब उसने उसे हाथ लगा कर चंगा किया, और जाने दिया, और उनसे कहा, कि तुम में से ऐसा कौन है, जिसका गधा या बैल कुए में गिर जाए, और वो सब्द के दिन उसे पातों का कुछ उत्तर ना दे सके, जब उसने देखा कि नेवता हारी लोग क्योंकर मुखे मुखे जगह चुन लेते हैं, तो एक द्रिश्टांच देकर उनसे कहा, जब कोई तुझे ब्याह में बुलाए, तो मुखे जगह में न बैठना, कहीं ऐसा न हो कि उसने तुझसे भी किसी बड़े को नेवता दिया हो, और जिसने तुझे और उसे दोनों को नेवता दिया है, आकर तुझसे कहे कि इसको जगह दे, और जब तुझे लज्जित होक पर सबसे नीची जगह में बैठना पड़े, पर जब बुलाया जाए, तो सबसे नीची जगह जा बैठ, कि जब वो जिसने तुझे नेवता दिया है, आए तो तुझसे कहे कि हे मित्र, आगे बढ़कर बैठ, तब तेरे साथ बैठने वालों के सामने तेरी बढ़ाई होग क्योंकि जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा, वो छोटा किया जाएगा, तब उसने अपने नेवता देने वाले से भी कहा, जग तुझ दिन का या रात का भोज करे, तो अपने मित्रों या भाईयों या कुटंबियों या धनवान पडोसियों को न बुला, कही ऐसा परन्तु जब तू भोज करे तो कंगालों, तुंडों, लंगडों और अंधों को बुला, तब तू धन्य होगा, क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने को कुछ नहीं, परन्तु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा। उसके साथ भोजन करने वालों में से एक ने ये बातें सुनकर उससे कहा, धन्ड है वो जो परमेश्वर के राच्चे में रोटी खाएगा। क्षमा मांगने लगे। पहले ने उससे कहा, मैंने खेत मोल लिया है और अवश्य है कि उसे देखूं, मैं तुझसे बिनती करता हूँ, मुझे क्षमा कर दे। दूसरे ने कहा, मैंने पाँच जोडे बैल मोल लिये हैं और उन्हें परखने जाता हूँ, मैं तुझसे बिनती करता हूँ, मुझे क्षमा कर दे। एक और ने कहा, मैंने ब्याह किया है, इसलिए मैं नहीं आ सकता। उस दास ने आकर अपने स्वामी को ये बातें कह सुनाई। तब घर के स्वामी ने क्रोध में आकर अपने दास से कहा, नगर के बाजारों और गलीों में तुरंत जाकर कंगालों, तुन्डों, लंगडों और अंधों को यहां ले आओ। दास ने फिर कहा, हे स्वामी, जैसे तू ने कहा था, वैसे ही किया गया है, और फिर भी जगा है। स्वामी ने दास से कहा, सडकों पर और बाडों की ओर जाकर, लोगों को बर्बस ही ले आ, ताकि मेरा घर भर जाए, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ, कि उन नेवते हुऊं में से, कोई मेरी जेवनार को न चकहेगा। और जब बड़ी भीड उसके साथ जा रही थी, तो उसने पीछे फिर कर उनसे कहा, यदि कोई मेरे पास आए, और अपने पिता और माता और पत्नी, और लड़के वालों और भाईयों और बहिनों वरन अपने प्राण को भी अप्रिय न जाने, तो वो मेरा चेला नहीं हो सकता, और जो कोई अपना क्रूस न उठाए, और मेरे पीछे न आए, वो भी मेरा चेला नहीं हो सकता, तुम मेंसे कौन है कि गड़ बनाना चाहता हो, और पहले बैठ कर खर्च न जोड़े, कि पूरा करने की बिसाथ मेरे पास है या नहीं, कहीं ऐसा नहो कि जब नेव डाल कर तयार न कर सके, तो सब देखने वाले ये कहकर उसे ठट्टों में उड़ाने लगें, कि ये मनुष्य बनाने तो लगा, पर तयार न कर सका, ये कौन ऐसा राजा है, जो दूसरे राजा से युद्ध करने जाता हो, और पहले बैठ कर विचार न कर ले, कि बीस हजार लेकर मुझ पर चड़ा आता है, क्या मैं दस हजार लेकर उसका सामना कर सकता हूँ, अथवा नहीं, नहीं तो उसके दूर रहते ही, वो दूतों को भेज कर मिलाप करना चाहेगा, इसी रीति से तुम्मे से जो कोई अपना सब कुछ त्याग न दे, तो वो मेरा चेला नहीं हो सकता, नमक तो अच्छा है, परन्तु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए, तो वो किस वस्तू से स्वादिष्ट किया जाएगा, वो न तो भूमी के और न खाद के लिए काम में आता है, उसे तो लोग बाहर फेंग देते हैं, जिसके सुनने के कान हो, सुन ले। सब चुंगी लेने वाले और पापी उसके पास आया करते थे कि उसकी सुने, और फरीसी और शास्त्री कुड़कुड़ा कर कहने लगे, ये तो पापियों से मिलता है और उनके साथ खाता भी है, तब उसने उनसे ये द्रिश्टांत कहा, तुम में से कौन है, जिसकी सौ भेडे हों और उनमें से एक खो जाए, तो निनानवे को जंगल में छोड़कर उस खोई हुई को, जब तक मिल न जाए, खोजता न रहे, और जब मिल जाती है, तब वो बड़े आनंद से उसे कांधे पर उठा लेता है, और घर में आकर मित्रों और पडोसियों को इकठे करके कहता है, मेरे साथ आनंद करो, क्योंकि मेरी खोई हुई भेड मिल गई है, मैं तुमसे कहता हूँ, इसी रीत से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में भी स्वर्ग में इतना आनंद होगा, जितना निनानवे ऐसे धर्मियों के विशय नहीं होता, जिने मन फिराने की आवशकता नहीं, ये कौन ऐसी स्त्री होगी, जिनके पास दस सिक्के हों, और उनमें से एक खो जाए, तो वो दिया बार कर, और घर जाड बुहार कर, जब तक मिल न जाए, जी लगा कर खोजती न रहे, और जब मिल जाता है, तो वो अपनी सक्षियों और पडोसियों को इकठी करके कहती है, कि मेरे साथ आनंद करो, क्योंकि मेरा खोया हुआ सिक्का मिल गया है, मैं तुमसे कहता हूँ, इसी रीती से एक मन फिराने वाले पापी के विशय में, परमेश्वर के स्वर्ग दूतों के सामने आनंद होता है, फिर उसने कहा, किसी मनुष्य के दो पुत्र थे, उनमें से पिता से कहा, कि हे पिता, संपत्ती में से जो भाग मेरा हो, वो मुझे दे दीजिए, उसने उनको अपनी संपत्ती बांट दी, और बहुत दिन नभीते थे, कि छुटका पुत्र सब कुछ इकठा करके, एक दूर देश को चला गया, और वहां कुकर्म में, अपनी संपत्ती उड़ा दी, जब वो सब कुछ खर्च कर चुका, तो उस देश में बड़ा अकाल पड़ा, और वो गंगाल हो गया, और वो उस देश के निवासियों में से एक के यहां जा पड़ा, उसने उसे अपने खेतों में सूर जराने के लिए भीजा, और वो चाहता था, कि उन फलि पिता के कितने ही मजदूरों को भोजन से अधिक रूदी मिलती है, और मैं यहां भूका मर रहा हूँ, मैं अब उठकर अपने पिता के पास जाओंगा, और उससे कहूंगा, कि पिता जी मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है, अब इस योग पिता ने उसे देखकर तरस खाया, दोड़कर उसे गले लगाया, और बहुत जूमा, पिता जी मैंने स्वर्ग के विरोध में और तेरी दृष्टी में पाप किया है, और अभी स्योग्य नहीं रहा कि तेरा पुत्र कहलाओं, परंतु पिता ने अपने दासों से कहा, तुर पहनाओ, पला हुआ बच्छडा लाकर मारो, ताकि हम खाएं और आनंद मनावें, क्योंकि मेरा ये पुत्र मर गया था, फिर जी गया है, खो गया था, अब मिल गया है, और वे आनंद करने लगे, परंतु उसका जेठा पुत्र खेत में था, और जब वो आते हुए घर के न इकट पहुंचा, तो उसने गाने, बजाने और नाचने का शब्द सुना, और उसने एक दास को बुला कर पूछा, ये क्या हो रहा है, उसने उससे कहा, तेरा भाई आया है, और तेरे पिता ने पला हुआ बच्छडा कटवाया है, इसलिए कि उसे भला चंगा पाया है, ये पिता को उत्तर दिया, देख, मैं इतने वर्ष से तेरी सेवा कर रहा हूँ, और कभी भी तेरी आज्या नहीं टाली, तो भी तूने मुझे कभी एक बकरी का बच्चा भी न दिया, कि मैं अपने मित्रों के साथ आनंद करता, परन्तु, जब तेरा ये पुत्र, जिसने तेर संपत्ती विश्याओं में उड़ा दी है, आया, तो उसके लिए तूने पला हुआ बच्चडा कटवाया, उसने उससे कहा, भुत्त, तु सरवदा मेरे साथ है, जो कुछ मेरा है, वो सब तेरा ही है, अब आनंद करना, और मगन होना चाहिए, क्योंकि ये तेरा भाई मर गय खो गया था, अब मिल गया है, अध्याय सोला, फिर उसने चेलों से भी कहा, किसी धनवान का एक भंडारी था, और लोगों ने उसके सामने उस पर ये दोश लगाया, कि ये तेरी सब संपत्ती उड़ाए देता है, उसने उसे बुला कर कहा, ये क्या है, जो मैं तेरे विशय में सुन रहा हूँ, अपने भंडारी पन का लेखा दे, क्योंकि तू आगे को भंडारी नहीं रह सकता, तब भंडारी सोचने लगा, अब मैं क्या करूँ, क्योंकि म मेरा स्वामी अब भंडारी का काम मुझसे छीन ले रहा है, मिटी तो मुझसे खोदी नहीं जाती, और भीक मांगने से मुझे लज्जा आती है, मैं समझ गया कि क्या करूँगा, कि जब मैं भंडारी के काम से चुड़ाया जाओं, तो लोग मुझे अपने घरों में ले ले उसने अपने स्वामी के देंदारों में से एक-एक को बुला कर पहले से पूछा, तुझ पर मेरे स्वामी का क्या आता है, उसने कहा सौमन तेल, तब उसने उनसे कहा कि अपनी खाता बही लेकर अस्सी लिखते, स्वामी ने उस अधर्मी भंडारी को सराहा, कि उसने चतुर अधिक चतुर हैं, और मैं तुमसे कहता हूँ, कि अधर्म के धन से अपने लिए मित्र बना लो, ताकि जब वो जाता रहे, तो वे तुम्हें अनन्त निवासों में ले लें, जो थोड़े से थोड़े में सच्चा है, वो बहुत में भी सच्चा है, और जो थोड़े से अधर्मी है, वो बहुत में भी अधर्मी है, इसलिए जब तुम अधर्म के धन में सच्चे न ठहरे, तो सच्चा तुम्हें कौन सौपेगा, और यदि तुम पराए धन में सच्चे न ठहरे, तो जो तुम्हारा है, उसे तुम्हें कौन देगा, कोई दास दो स्वामियों क की सेवा नहीं कर सकता क्योंकि वो तो एक से बैर और दूसरे से प्रेम रखेगा या एक से मिला रहेगा और दूसरे को तुछ जानेगा तुम परमेश्वर और धन दोनों की सेवा नहीं कर सकते। फरेशी जो लोभी थे ये सब बाते सुनकर उसे ठठों में उड़ाने लगे। उसने उनसे कहा तुम तो मनुष्यों के सामने अपने आपको धर्मी ठहरा दे। परंतु परमेश्वर तुमारे मन को जानता है क्योंकि जो वस्तु मनुष्यों की दृष्टी में महान है वो पर परमेश्वर के निकट घ्रणित है। व्यवस्ता ौर भविष्य द्वक्ता युहन्ना तक रहे। उस समय से परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार सुनाया जा रहा है। और हर कोई उसमें प्रबलता से प्रवेश करता है। आकाश और प्रिथ्वी का टल जाना व्यवस्था के एक बिंदु के मिट जाने से सहज है, जो कोई अपनी पत्नी को त्याग कर दूसरी से ब्याह करता है, वो व्यभिचार करता है, और जो कोई ऐसी त्यागी हुई स्त्री से ब्याह करता है, वो भी व्यभिचार करता है. एक धनवान मनुष्य था जो बैंजनी कपड़े और मलमल पहिंता और प्रतिदिन सुख विलास और धूम धाम के साथ रहता था और लाजर नाम का एक कंगाल घावों से भरा हुआ उसकी डेवडी पर छोड़ दिया जाता था और वो चाहता था कि धनवान की मेजपर की जूठन से अपना पेट भरे वरन कुत्ते भी आकर उसके घावों को चाटते थे और ऐसा हुआ कि वो कंगाल मर गया और स्वर्ग दूतों ने उसे लेकर इबराहीम की गोद में पहुँचाया वो धनवान भी मरा और गाड़ा गया अदलोक में उसने पीडा में पड़े हुए अपनी आखें उठाई और दूर से इबराहीम की गोद में लाजरस को देखा उसने पुकार कर कहा हे पिता इबराहीम मुझ पर दया करके लाजर को भेज दे कि वो अपनी अंगुली का सिरा पानी में भीगो कर मेरी जीब को ठंडी करे क्योंकि मैं इस च्वाला में तड़प रहा हूँ परन्तु इबराहीम ने कहा हे पुत्र स्मरण कर कि तू अपने जीवन में अच्छी वस्तुएं ले चुका है और वैसी ही लाजर बुरी वस्तुएं परन्तु अब वो यहां शान्ति पा रहा है और तू तडप रहा है और इन सब बातों को छोड़ हमारे और तुमारे बीच एक भारी गड़ा ठहराया गया है कि जो यहां से उस पार तुमारे पास जाना चाहे वे ना जा सके और ना कोई वहां से इस पार हमारे पास आ सके उसने कहा तो हे पिता मैं तुझसे बिनती करता हूँ कि तू उसे मेरे पिता के घर भेज मेरे पाँच भाई हैं वो उनके सामने इन बातों की गवाही दे ऐसा न हो कि वे भी इस पीड़ा की जगह में आएं इबराहीम ने उससे कहा उनके पास तो मूसा और भविश्य द्वकताओं की पुस्तके हैं वे उनकी सुने उसने कहा नहीं हे पिता इबराहीम पर यदी कोई मरे हूँ में से उनके पास जाए तो वे मन फिराएंगे उसने उससे कहा जब वे मूसा और भविश्य द्वकताओं को नहीं सुनते तो यदी मरे हूँ में से कोई जी भी उठे तो उसकी भी नहीं मानेंगे अध्याय सत्रा फिर उसने अपने चेलों से कहा हो नहीं सकता कि ठोकरे न लगें परंतु हाए उस मनुष्य पर जिसके कारण वे आती हैं जो इन छोटों में से किसी एक को ठोकर खिलाता है उसके लिए ये भला होता कि चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाता और वो समुद्र में डाल दिया जाता सचेत रहो यदि तेरा भाई अपराद करे तो उसे समझा और यदि पच्चताए तो उसे क्षमा कर यदि दिन भर में वो साथ बार तेरा अपराद करे और साथों बार तेरे पास फिर आकर कहे कि मैं पच्चताता हूँ तो उसे क्षमा कर तब प्रेरितों ने प्रभू से कहा हमारा विश्वास बढ़ा प्रभू ने कहा यदि तुमको राई के दाने के बराबर भी विश्वास होता तो तुम इस तूत के पेड से कहते कि जड से उखड कर समुद्र में लग जा तो वो तुम्हारी मान लेता पर तुम में से ऐसा कौन है जिसका दास, हल जोटता या भेडें चराता हो और जब वो खेट से आए तो उससे कहे तुरंत आकर भोजन करने बैठ और ये न कहे कि मेरा खाना तयार कर और जब तक मैं खाऊं पिऊं तब तक कमर बांध कर मेरी सेवा कर इसके बाद तू भी खापी लेना क्या वो उस दास का निहोरा मानेगा कि उसने वे ही काम किये जिसकी आग्या दी गई थी इसी रीती से तुम भी जब उन सब कामों को कर चुको जिसकी आग्या तुमें दी गई थी तो कहो हम निकम्मे दास हैんです जो हमें करना चाहिए था वही किया है और ऐसा हुआ कि वो यरुशलेम को जाते हुए सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था और किसी गाओं में प्रिवेश करते समय उसे दस कोड़ी मिले और उन्होंने दूर खड़े होकर उंचे शब्द से कहा उसने उन्हें देख कर कहा जाओ और अपने तई याजकों को दिखाओ और जाते ही वे शुद्ध हो गए तब उन्हें से एक ये देख कर कि मैं चंगा हो गया हूँ उंचे शब्द से परमेश्वर के बढ़ाई करता हुआ लोटा और येश्व के पाओं पर मुँ के बल गिर कर उसका धन्यवाद करने लगा और वो सामरी था इस पर येश्व ने कहा क्या दसों शुद्ध ना हुए तो फिर वे नौ कहा हैं क्या इस परदेशी को छोड़ कर कोई और न निकला जो परमेश्वर की बढ़ाई करता तब उसने उससे कहा उठकर चला जा तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है जब फरीसियों ने उससे पूछा कि परमेश्वर का राज्य कब आएगा तो उसने उनको उत्तर दिया कि परमेश्वर का राज्य प्रगट रूप से नहीं आता और लोग ये न कहेंगे कि देखो यहाँ है या वहाँ है क्योंकि देखो परमेश्वर का राज्य तुम्हारे बीच में है और उसने चेलो से कहा वे दिन आएंगे जिनमें तुम मनुष्य के पुत्र के दिनों में से एक दिन को देखना चाहोगे और नहीं देखने पाओगे लोग तुम से कहेंगे देखो वहाँ है या देखो यहाँ है परन्तु तुम चले न जाना और न उनके पीछे हो लेना क्योंकि जैसे बिजली आकाश की एक ओर से कौन्ध कर आकाश की दूसरी ओर चमकती है वैसे ही मनुष्य का पुत्र भी अपने दिन में प्रगट होगा परन्तु पहले अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए और इस युग के लोग उसे तुछ ठहराएं जैसा नूह के दिनों में हुआ था वैसा ही मनुष्य के पुत्र के दिनों में भी होगा जिस दिन तक नूह जहाज पर नचड़ा उस दिन तक लोग खाते पीते थे और उनमें ब्याह शादी होती थी तब जल प्रलय ने आकर उन सब को नाश किया और जैसा लूत के दिनों में हुआ था कि लोग खाते पीते लेन देन करते पेड़ लगाते और घर बनाते थे परन्तु जिस दिन लूत सदोम से निकला उस दिन आग और गंधक आकाश से बरसी और सब को नाश कर दिया मनुष्य के पुत्र के प्रगट होने के दिन भी ऐसा ही होगा उस दिन जो कोठे पर हो और उसका सामान घर में हो वो उसे लेने को न उतरे और वैसे ही जो खेत में हो वो पीछे न लोटे लूत की पतनी को स्मरण रखो जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा और जो कोई उसे खोए वो उसे जीवित रखेगा मैं तुम से कहता हूँ उस रात दो मनुष्य एक खाट पर होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ दिया जाएगा दो स्त्रियां एक साथ चक्की पीस्ती होगी एक ले ली जाएगी और दूसरी छोड़ दी जाएगी दो जन खेत में होंगे एक ले लिया जाएगा और दूसरा छोड़ा जाएगा ये सुन उन्होंने उससे पूछा हे प्रभु ये कहा होगा उसने उनसे कहा जहां लोत है वहां गिद्ध इकठे होंगे अध्याए अठारा फिर उसने इसके विशे में कि नित्य प्रार्थना करना और हियाव ना छोड़ना चाहिए उनसे ये द्रिश्टांत कहा किसी नगर में एक नियाई रहता था जो न परमेश्वर से डरता था और न किसी मनुष्य की परवाह करता था और उसी नगर में एक विद्वा रहती थी जो उसके पास आ आ कर कहा करती थी कि मेरा न्याय चुका कर मुझे मुद्दई से बचा उसने कितने समय तक तो न माना परंतु अंत में मन में विचार कर कहा यद्यपी मैं न परमेश्वर से डरता और न मनुष्यों की कुछ परवाह करता हूं तो भी ये विद्वा मुझे सताती रहती है इसलिए मैं उसका न्याय चुकाऊंगा कहीं ऐसा न हो कि घड़ी घड़ी आकर अंत को मेरा नाक में दम करे प्रभू ने कहा सुनो कि ये अधर्मी न्याय क्या कहता है सो क्या परमेश्वर अपने चुने हुओं का न्याय न चुकाएगा जो रात दिन उसकी दुहाई देते रहते हैं और क्या वो उनके विशय में देर करेगा मैं तुमसे कहता हूँ वो तुरंत उनका न्याय चुकाएगा तो भी मनुष्य का पुत्र जब आएगा तो क्या वो प्रिथवी पर विश्वास पाएगा और उसने कितनों को जो अपने उपर भरूसा रखते थे कि हम धर्मी हैं और औरों को तुछ जानते थे ये दृस्टांत कहा दो मनुष्य मंदिर में प्रार्थना करने के लिए गए एक फरीसी था और दूसरा चुंगी लेने वाला फरीसी खड़ा होकर अपने मन में यो प्रार्थना करने लगा कि हे परमेश्वर मैं तेरा धन्यवाद करता हूँ कि मैं और मनुष्यों की नाई अंधेर करने वाला अन्याई और व्यभिचारी नहीं और न इस चुंगी लेने वाले के समान हूँ मैं सप्ताह में दो बार उपवास करता हूँ मैं अपनी सब कमाई का दस्वां अंश भी देता हूँ परन्तु चुंगी लेने वाले ने दूर खड़े होकर स्वर्क की ओर आँख उठाना भी न चाहा भरन अपनी चाती पीट पीट कर कहा हे परमेश्वर मुझ बापी पर दया कर मैं तुमसे कहता हूँ वो दूसरा नहीं परन्तु यही मनुष्य धर्मी थहराया जाकर अपने घर गया क्योंकि जो कोई अपने आपको बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा और जो अपने आपको छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा फिर लोग अपने बच्चों को भी उसके पास लाने लगे कि वो उन पर हात रखे और चेलों ने देखकर उन्हें डाटा येशु ने बच्चों को पास बुला कर कहा बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो क्योंकि परमेश्वर का राज्ज हैसों ही का है मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई परमेश्वर के राज्ज को बालक की नाई ग्रहन न करेगा वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा किसी सरदार ने उससे पूछा हे उत्तम गुरू अनंत जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ येश्व ने उससे कहा तु मुझे उत्तम क्यों कहता है कोई उत्तम नहीं केवल एक अर्थात परमेश्वर तु आज्याओं को तो जानता है कि वेविचार न करना हत्या न करना और चोरी न करना जूठी गवाई न देना अपने पिता और अपनी माता का आधर करना उसने कहा मैं तो इन सब को लड़कपन ही से मानता आया हूं ये सुन येश्व ने उससे कहा तुझ में अब भी एक बात की घटी है अपना सब कुछ बेच कर कंगालों को बांट दे और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा और आकर मेरे पीछे हो ले वो ये सुनकर बहुत उदास हुआ क्योंकि वो बड़ा धनी था येश्व ने उससे देख कर कहा धनवानों का परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है परमेश्वर के राज्य में धनवानों के प्रवेश करने से उँट का सुई के नाके में से निकल जाना सहज है और सुनने वालों ने कहा तो फिर किसका उध्धार हो सकता है उसने कहा जो मनुष्य से नहीं हो सकता वो परमेश्वर से हो सकता है पत्रस ने कहा देख हम तो छोड़कर तेरे पीछे हो लिये हैं उसने उनसे कहा मैं तुमसे सच कहता हूं कि ऐसा कोई नहीं जिसने परमेश्वर के राज्य के लिए घर या पत्नी या भाईयों या माता पिता या लड़के वालों को छोड़ दिया हो इस समय कई गुणा अधिक न पाए और परलोक में अनन्त जीवन फिर उसने बारहों को साथ लेकर उनसे कहा देखो हम यरूशलेम को जाते हैं और जितनी बातें मनुष्य के पुत्र के लिए भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा लिखी गई हैं बेसब पूरी होंगी क्योंक जाएगा और वे उसे ठटों में उड़ाएंगे और उसका अपमान करेंगे और उस पर थूकेंगे और उसे कोडे मारेंगे और घात करेंगे और वो तीसरे दिन जीव उठेगा और उन्होंने इन बातों में से कोई बात न समझी ये बात उनसे छिपी रही और जो कहा गया था वो उनकी समझ में ना आया जब वो यरहों के निकट पहुँचा तो एक अंधा सडक के किनारे बैठा हुआ भीक मांग रहा था वो भीड के चलने की आहट सुनकर पूछने ल दाउद की संतान मुझ पर दया कर जो आगे जाते थे वे उसे डाटने लगे चुप रहे परंतु वो और भी चिलाने लगा थे दाउद की संतान मुझ पर दया कर तब येशु ने खड़े होकर आग्या दी, उसे मेरे पास लाओ, जब वो निकट आया, तो उसने उससे ये पूछा, तु क्या चाहता है, कि मैं तेरे लिए करूँ, उसने कहा, हे प्रगू, ये कि मैं देखने लगूँ, येशु ने उससे कहा, देखने लग, तेरे विश्व पास ने तुझे अच्छा कर दिया है, और वो तुरंत देखने लगा, और परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ, उसके पीछे हो लिया, और सब लोगों ने देखकर, परमेश्वर की स्तुति की, अध्याय उन्निस वो यरिहों में प्रवेश करके जा रहा था, और देखो, जक्कई नाम एक मनुष्य था, जो चुंगी लेने वालों का सरदार था, वो धनी था, वो येशु को देखना चाहता था, कि वो कैसा है, परन्तु भीड के कारण देखना सकता था, क्योंकि वो नाटा था, तब उस उस जगे पहुचा, तो उपर द्रिष्टी करके उससे कहा, हे जक्कई, जट उतरा, क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना अवश्य है, वो तुरंत उतर कर आनंद से उसे अपने घर ले गया, ये देखकर सब लोग कुड़कुडा कर कहने लगे, वह तो एक पापी जग कई ने खड़े होकर प्रभु से कहा, हे प्रभु, देख, मैं अपनी आधी संपत्ती कंगालों को देता हूँ, और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है, तो उसे चोगना फिर देता हूँ, तब येश्यू ने उससे कहा, आज इस घर में उद्धार आया है इसलिए कि ये भी इबराहीम का एक पुत्र है, क्योंकि मनुष्य का पुत्र खोए हूँ को ढूंडने और उनका उद्धार करने आया है, जब वे ये बातें सुन रहे थे, तो उसने एक द्रिस्टान्त कहा, क्योंकि वो यरुशलेम के निकट था, और वे समझते थे कि परम अपनी मनुष्य दूर देश को चला कि राजपत पाकर फिर आये, उसने अपने दासों में से दस को बुलाकर उन्हें दस मोहरें दी और उनसे कहा, मेरे लोट आने तक लेन देन करना, उसके नगर के रहने वाले उससे बैर रखते थे, इसलिए उसके पीछे दूतों के करा, कहला भीजा, हम नहीं चाहते कि ये हम पर राज्य करें, जब वो राजपत पाकर लोट आया, तो ऐसा हुआ कि उसने अपने दासों को, जिन्हें रोकर दी थी, अपने पास बुलवाया, कि मालूम करें, कि उन्होंने लेन देन से क्या क्या कमाया है, तब पहले ने आकर कहा, हे स्वामी, तेरी मोहर से दस और मोहरें कमाई है, उसने उससे कहा, धन्य हे उत्तमदास, तु बहुत ही थोड़े में विश्वासी निकला, अब दस नगरों पर अधिकार रख, दूसरों ने आकर कहा, ये स्वामी, तेरी मोहर से पांच और मोहरें कमाई हैं, उसने उससे भी कहा, कि तू भी पांच नगरों पर हाकिम हो जा, तीसरे ने आकर कहा, हे स्वामी, देख, तेरी मोहर ये है, जिसे मैंने अंगोचे में बांध रखी है, क्योंकि मैं तुछ से डरता था, इसलिए कि तू कठोर मनुष्य है, जो तूने नहीं रखा, उसे उठा लेता है, और जो तूने नहीं बोया, उसे काटता है, उसने उससे कहा, हे दुष्ट जानता था कि कठोर मनुष्य हूं, जो मैंने नहीं रखा, उसे उठा लेता, और जो मैंने नहीं बोया, उसे काटता हूं, तो तूने मेरे रुपए कोठी में क्यों नहीं रख दिये, कि मैं आकर ब्याज समेत ले लेता, और जो लोग निकट खड़े थे, उसने उनसे कहा, वो मोहर उससे ले लो, और जिसके पास दस मोहरे हैं, उसे दे दो, उन्होंने उससे कहा, हे स्वामि, उसके पास दस मोरें तो है, मैं तुमसे कहता हूँ, कि जिसके पास है, उसे दिया जाएगा और जिसके पास नहीं, उससे वो भी, जो उसके पास है, ले लिया जाएगा परंद तु मेरे उन बैरियों को जो नहीं चाहते थे कि मैं उन पर राज्य करूँ यहां लाकर मेरे सामने घात करो ये बातें कहकर वो यरुशलेम की ओर उनके आगे आगे चला और जब वो जैतून नाम पहाड़ पर बैत फगे और बैत नेहा के पास पहुँचा तो उसने अपने चेलो में से दो को ये कहकर भेजा कि सामने के गाओं में जाओ और उसमें पहुचते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई सवार नहीं हुआ बना हुआ तुम्हें मिलेगा उसे खोल कर लाओ यदि कोई तुमसे पूछे क्यूं खोलते हो जो भेजे गए थे उन्होंने जाकर जैसा उनसे कहा था वैसा ही पाया जब वे गधे के बच्चे को खोल रहे थे तो उसके मालिकों ने उनसे पूछा इस बच्चे को क्यूं खोलते हो उन्होंने कहा प्रभू को इसका प्रयोजन है वे उसको येशू के पास ले आए और अपने कपड़े उस बच्चे पर डाल कर येशू को उस पर सवार किया जब वो जा रहा था तो वे अपने कपड़े मार्ग में बिचाते जाते थे निकट आते हुए जब वो जैतून के ढलान पर पहुचा तो चेलों की सारी मंडली उन सब सामर्थ के कामों के कारण जो उन्होंने देखे थे आनंदित होकर बड़े शब्द से परमेश्वर की सुती करने लगे की धन्न है वो राजा जो प्रभू के नाम से आता है स्वर्ग में शांती और आकाश मंडल में महिमा हो तब भीड में से कितने फरीसी उससे कहने लगे हे गुरू अपने चेलों को डांट उसने उत्तर दिया मैं तुम से कहता हूँ यदि ये चुप रहें तो पत्थर चिल्ला उठेंगे जब वो मिकट आया तो नगर को देख कर उस पर रोया और कहा क्या ही भला होता कि तू हाँ तू ही इसी दिन में कुशल की बातें जानता परन्तु अब वे तेरी आँखों से छिप गई हैं वे दिन तुझ पर आएंगे कि तेरे बैरी मोर्चा बांध कर तुझे घेर लेंगे और चारों ओर से तुझे दबाएंगे तुझे और तेरे बालकों को जो तुझमें हैं मिट्टी में मिलाएंगे और तुझमें पत्थर पर पत्थर भी न छोड़ेंगे क्योंकि तुने ये अवसर जब तुझ पर कृपा दृष्टी की गई न पहिचाना तब वो मंदर में जाकर पेचने वालों को बाहर निकालने लगा और उनसे कहा लिखा है मेरा घर प्रार्थना का घर होगा परन्तु तुमने उसे डाकों की खोह बना दिया है और वो प्रती दिन मंदर में उपदेश करता था और महयाजक और शाष्ट्री और लोगों के रईस उसे नाश करने का अफसर ढूड़ते थे परन्तु कोई उपाय ना निकाल सके कि ये किस प्रकार करें क्योंकि सब लोग बड़ी चाह से उसके सुनते थे अध्याय बीस एक दिन ऐसा हुआ कि जब वो मंदर में लोगों को उपदेश देता और सुसमचार सुना रहा था तो महयाजक और शाष्ट्री पुर्णियों के साथ पास आकर खड़े हुए वे कहने लगे कि हमें बता तू इन कामों को किस अधिकार से करता है वो कौन है जिसने तुझे ये अधिकार दिया है उसने उनको उत्तर दिया मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ मुझे बताओ युहन्ना का बबतिस्मा स्वर्ग की ओर से था या मनुश्यों की ओर से था तब वे आपस में कहने लगे यदि हम कहें स्वर्ग की ओर से तो वो कहेगा फिर तुमने उसकी प्रतिती क्यों नहीं की और यदि हम कहें मनुश्यों की ओर से तो लोगों का डर है क्योंकि सब जानते हैं कि यहुन्ना सच मुच भाविश्य दुखता है सो उन्होंने उत्तर दिया हम नहीं जानते कि वो किसकी ओर से था येशू ने उनसे कहा तो मैं भी तुमको नहीं बताता कि मैं ये काम किस अधिकार से करता हूं तब वो लोगों से ये दृष्टांत कहने लगे कि किसी मनुष्य ने दाक की बारी लगाई और किसानों को उसका ठेका दे दिया और बहुत दिनों के लिए परदेश चला गया समय पर उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि वे दाक की बारी के कुछ फलों का भाग उसे दें पर किसानों ने उसे पीठ कर छूचे हाथ लोटा दिया फिर उसने एक और दास को भेजा और उन्होंने उसे भी पीठ कर और उसका अपमान करके छूचे हाथ लोटा दिया फिर उसने तीसरा भेजा और उन्होंने उसे घायल करके निकाल दिया तब दाक की बारी के स्वामी ने कहा मैं क्या करूँ मैं अपने प्रिय पुत्र को भेजूँगा क्या जाने वे उसका आदर करें जब किसानोंने उसे देखा तो आपस में विचार करने लगे कि वो तो वारिस है आओ हम उसे मार डाले कि मिरास हमारी हो जाए उन्होंने उसे दाक की बारी से बाहर निकाल कर मार डाला इसलिए दाक की बारी का स्वामी उनके साथ क्या करेगा वो आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाक की बारी औरों को सौपेगा ये सुनकर उन्होंने कहा परमेश्वर ऐसा ना करे उसने उनकी ओर देखकर कहा फिर ये क्या लिखा है कि जिस पत्थर को राजमिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया जो कोई उस पत्थर पर गिरेगा वो चकना चूर हो जाएगा और जिस पर वो गिरेगा उसको पीस डालेगा उस घड़ी शास्त्रियों और माहयाजिकों ने उसे पकड़ना चाहा क्योंकि समझ गए कि उसने हम पर ये द्रिश्टांत कहा परंतु वे लोगों से डरे और वे उसकी ताक में लगे और भेदिये भेजे कि धर्म का भेश धरकर उसकी कोई ना कोई बात पकड़ें कि उसे हाकिम के हाथ और अधिकार में सोप दें उन्होंने उससे ये पूछा गुरु हम जानते हैं कि तू ठीक कहता और सिखाता भी है तू किसी का भक्षपात नहीं करता वरन परमेश्वर का मार्ग सच्चाई से बताता है क्या हमें कैसर को कर देना उचित है अत्वा नहीं उसने उनकी चतुराई को तार कर उनसे कहा एक दिनार मुझे दिखाओ इस पर किस की मूर्ती और नाम है उन्होंने कहा कैसर का उसने उनसे कहा तो जो कैसर का है वो कैसर को दो और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दो वे लोगों के सामने उस बात को पकड़ ना सके बरा उसके उत्तर से अचम्बित होकर चुप रह गए सदू की मरे हुऊं का जी उठने नहीं मान उनमें से कितनों ने उनके पास आकर पूछा हे गुरू, मुसा ने हमारे लिए ये लिखा है कि यदि किसी का भाई अपनी पत्नी के रहते हुए बिना संतान मर जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वन्शुत्पन करे सो साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया दूसरे ने और फिर तीसरे ने भी उस इस्तरी को ब्याह लिया इस रीती से सातों बिना संतान मर गए सब के पीछे वो इस्तरी भी मर गए इशु ने उनसे कहा कि इस यूग के संतानों में तो ब्याहशादी होती है पर जो लोग इस योग्य ठहरेंगे कि उस यूग को और मरे हुँँ में से जी उठना प्राप्त करें उनमें ब्याहशादी न होगी वे फिर मरने के भी नहीं क्योंकि वे स्वर्ग दूतों के समान होंगे और जी उठने की संतान होने से परमेश्वर की भी संतान होंगे परन्तु ये बात की मरे हुए जी उठते हैं मूसा ने भी जाडी की कथा में प्रगट की है कि वो प्रभु को इबराहीम का परमेश्वर इस हाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर कहता है परमेश्वर तो मुर्दों का नहीं परन्तु जीवितों का परमेश्वर है क्योंकि उसके निकट सब जीवित हैं ये सुनकर शास्त्रियों मेंसे कितनों ने ये कहा ए गुरू तुने अच्छा कहा उन्हें फिर उससे कुछ और पूछने का हयाव ना हुआ फिर उसने उनसे पूछा मसीह को दाउद की संतान क्यों कहते हैं दाउद आप भजन सहिता की पुस्तक में कहता है प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दाहिने बैठ जब तक की मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों के तले न कर दूँ दाउद तो उसे प्रभू कहता है तो फिर वो उसकी संतान कैसे ठहरा जब सब लोग सुन रहे थे तो उसने अपने चेलों से कहा शास्त्रियों से चौकस रहो जिनको लंबे लंबे वस्त्र पहने हुए फिरना भाता है और जिनहें बाजारों में नमस्कार और सभाओ में मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य स्थान प्रिय लगते हैं वे विद्वाओं के घर खा जाते हैं और दिखाने के लिए बड़ी देर तक प्रार्थना करते रहते हैं ये बहुत ही दंड पाएंगे अध्याए 21 फिर उसने आख उठा कर धनवानों को अपना अपना दान भंडार में डालते देखा उसने एक कंगाल विद्वा को भी उसमें दो दमडियां डालते देखा तब उसने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस कंगाल विद्वा ने सबसे बढ़कर डाला क्योंकि उन सबने अपनी अपनी बढ़ती में से दान में कुछ डाला है परन्तु इसने अपनी घटी में से अपनी सारी जीवी का डाल दी है जब कितने लोग मंदिर के विशे में कह रहे थे कि वो कैसे सुन्दर पत्थरों और भेट की वस्तों से समारा गया है तो उसने कहा वे दिन आएंगे जिनमें ये सब जो तुम देखते हो उनमें से यहां किसी पत्थर पर पत्थर भी न छूटेगा जो धाया न जाएगा उन्होंने उससे पूछा हे गुरू ये सब कब होगा और ये बातें जब पूरी होने पर होगी तो उस समय का क्या चिन होगा उसने कहा चौकस रहो कि भरमाए न जाओ क्योंकि बहुत तेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे कि मैं वही हूँ और ये भी कि समय निकट आ पहुचा है तुम उनके पीछे न चले जाना और जब तुम लडाईयों और बलवों की चर्चा सुनो तो घबरा न जाना क्योंकि इनका पहले होना अवश्य है परन्तु उस समय तुरंत अंत न होगा तब उसने उनसे कहा के जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा और बड़े बड़े भूई डोल होंगे और जगह जगह अकाल और मरियां पढ़ेंगी और आकाश से भयंकर बातें और बड़े बड़े चिन प्रगट होंगे परन्तु इन सब बातों से पहले वे मेरे नाम के कारण तुम्हें पकड़ेंगे और सताएंगे और पंचायतों में सौंपेंगे और बंधी ग्रह में डलवाएंगे और राजाओं और हाकिमों के सामने ले जाएंगे पर ये तुम्हारे लिए गवाही देने का अवसर हो जाएगा इसलिए अपने मन में ठान रखो कि हम पहले से उत्तर देने की चिंता न करेंगे क्योंकि मैं तुम्हें ऐसा बोल और बुद्धी दूंगा कि तुम्हारे सब विरोधी सामना या खंडन न कर सकेंगे और तुम्हारे माता पिता और भाई और कुटुम्ब और मित्र भी तुम्हें पकडवाएंगे यहां तक की तुम्हें से कितनों को मरवा डालेंगे और मेरे नाम के कारण सब लोग तुमसे बैर करेंगे परन्तु तुम्हारे सिर का एक बाल भी बांका न होगा अपने धीरज से तुम अपने प्राणों को बचाए रखोगे जब तुम यरूशलेम को सेनाओं से घिरा हुआ देखो तो जान लेना कि उसका उजड जाना निकट है तब जो यहूदिया में हों वो पहाडों पर भाग जाएं और जो यरूशलेम के भीतर हों वे बाहर निकल जाएं और जो गावों में हों वे उसमें न जाएं क्योंकि ये पलटा लेने के ऐसे दिन होंगे जिनमें लिखी हुई सब बातें पूरी हो जाएंगी उन दिनों में जो गर्भवती और दूद पिलाती होंगी उनके लिए हाई हाई क्योंकि देश में बड़ा कलेश और इन लोगों पर बड़ी आपत्ती होगी वे तलवार के कौर हो जाएंगे और सब देशों के लोगों में बंधुए होकर पहुचाए जाएंगे और जब तक अन्य जातियों का समय पूरा न हो तब तक यरूशलेम अन्य जातियों से रौदा जाएगा और सूरज और चांद और तारों में चिन्न दिकाई देंगे पृत्वी पर देश देश के लोगों को संकट होगा क्योंकि वे समुद्र के गरजने और लहरों के खोला हल से खवरा जाएंगे और भय के कारण और संसार पर आने वाली घटनाओं की बाट देखते देखते लोगों के जी में जी न रहेगा क्योंकि आकाश की शक्तियां इलाई जाएंगे तब वे मनुष्य के पुत्र को सामर्थ और बड़ी महिमा के साथ बादल पर आते देखेंगे जब ये बातें होने लगें तो सीधे होकर अपने सिर ऊपर उठाना क्योंकि तुम्हारा छुटकारा निकट होगा उसने उनसे एक द्रिश्टांत भी कहा कि अंजीर के पेड़ और सब पेड़ों को देखो जो ही उनकी कॉंपले निकलती हैं तो तुम देखकर आप ही जान लेते हो कि ग्रिश्मकाल निकट है इसी रीती से जब तुम ये बाते होते देखो तब जान लो कि परमेश्वर का राज्य निकट है मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक ये सब बातें न हो लें तब तक इस पीड़ी का कदापी अंत न होगा आकाश और प्रित्वी तल जाएंगे परन्तु मेरी बातें कभी न तलेंगी इसलिए सावधान रहो ऐसा न हो कि तुहारे मन, खुमार और मतवाले पन और इस जीवन की चिंताओं से सुस्थ हो जाएं और वो दिन तुम पर फंदे की नाई अचानक आ पड़े क्योंकि वो सारी प्रित्वी के सब रहने वालों पर इसी प्रकार आ पड़ेगा इसलिए जागते रहो और हर समय प्रार्थना करते रहो कि तुम इन सब आने वाली घटनाओं से बचने और मनुष्य के पुत्र के सामने खड़े होने के योग्य बनो और वो दिन को मंदिर में उप्तेश करता था और रात को बाहर जाकर जैतून नाम पाहड पर रहा करता था और भोर को तड़के सब लोग उसकी सुनने के लिए मंदिर में उसके पास आया करते थे अध्याय बाईस अख्मीरी रोटी का पर्ब जो फसे कहलाता है निकट था महायाजक और शाष्ट्री इस बात की खोज में थे कि उसको किसी प्रकार मार डाले पर वे लोगों से डरते थे शैतान यहूदा में समाया जो इस करियोती कहलाता और बारे चेलों में गिना जाता था उसने जाकर महायाजकों और पहरूओं के सरदारों के साथ बात चीत की कि उसको किस प्रकार उनके हाथ पकड़वाएं वे आनंदित हुए और उसे रुपे देने का वचन दिया उसने मान लिया और अफसर ढूणने लगा कि बिना उपद्रव के उसे उनके हाथ पकड़वा दे तब अखमीरी रोटी के पर्व का दिन आया जिसमें फसह का मेमना बली करना अवश्य था और यिशु ने पत्रस और योहन्ना को ये कह कर भेजा के जाकर हमारे खाने के लिए फसह तयार करो उन्होंने उससे पूछा तु कहा चाहता है कि हम तयार करें उसने कहा देखो नगर में प्रवेश करते ही एक मनुष्य जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा जिस घर में वो जाए तुम उसके पीछे चले जाना उस घर के स्वामी से कहो कि गुरू तुझ से कहता है कि वो पाहुनशाला कहा है जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसा खाऊं वो तुम्हें एक सजी सजाई बड़ी अटारी दिखा देगा वहां तैयारी करना उन्होंने जाकर जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसे तैयार किया जब घड़ी पहुची तो वो प्रेरितों के साथ भोजन करने बैठा और उसने उनसे कहा मुझे बड़ी लालसा थी कि दुख भोगने से पहले ये फसा तुम्हारे साथ खाऊं क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि जब तक वो परमेश्वर के राज्य में पूरा न हो तब तक मैं उसे कभी न खाऊंगा तब उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और कहा इसको लो और आपस में बाट लो क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि जब तक परमेश्वर का राज्य न आए तब तक मैं दाखरस अब से कभी न पीऊंगा फिर उसने रोटी ली और धन्यवाद करके तोड़ी और उनको ये कहते हुए दी के ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए दी जाती है मेरे स्मरण के लिए यही किया करो इसी रिती से उसने बियारी के बाद कटोरा भी ये कहते हुए दिया के ये कटोरा मेरे उस लोहू में जो तुम्हारे लिए बहाया जाता है नई वाचा है पर देखो मेरे पकड़वाने वाले का हाथ मेरे साथ मेज पर है क्योंकि मनुष्य का पुत्र तो जैसा उसके लिए ठहराया गया है जाता ही है पर हाए उस मनुष्य पर जिसके द्वारा वो पकड़वाया जाता है तब वे आपस में पूष्टाश करने लगे के हम में से कौन है जो ये काम करेगा उनमें ये बाद विबाद भी हुआ के हम में से कौन बड़ा समझा जाता है उसने उनसे कहा अन्य जातियों के राजा उन पर प्रभुता करते हैं और जो उन पर अधिकार रखते हैं वे उपकारक कहलाते हैं परन्तु तुम ऐसे न होना वरन जो तुम में बड़ा है वो छोटे की नाई और जो प्रधान है वो सेवक के नाई बनें क्योंकि बड़ा कौन है वो जो भोजन पर बैठा या वो जो सेवा करता है क्या वो नहीं जो भोजन पर बैठा है पर मैं तुम्हारे बीच में सेवक के नाई हूँ परंतु तुम वो हो जो मेरी परिक्षाओं में लगातार मेरे साथ रहे और जैसे मेरे पिता ने मेरे लिए एक राज्य ठहराया है वैसे ही मैं भी तुम्हारे लिए ठहराता हूँ कि तुम मेरे राज्य में मेरी मेज पर खाओ पियो वरन सिंहासनों पर बैठ कर इसराइल के बाहर गोत्रों का नियाए करो शमोन हे शमोन देख शैतान ने तुम लोगों को मांग लिया है कि गेहूं की नाई फटके परन्तु मैंने तेरे लिए बिनती की कि तेरा विश्वास जाता न रहे और जब तू फिरे तो अपने भाईयों को स्थिर करना उसने उससे कहा हे प्रभू मैं तेरे साथ बंदिग रह जाने वरन मरने को भी तयार हूँ उसने कहा हे पतरस मैं तुझसे कहता हूँ कि आज जब तक तू तीन बार मेरा इनकार न कर लेगा कि मैं उसे नहीं जानता मुर्ग बांग न देगा और उसने उनसे कहा कि जब मैंने तुम्हें बटूए और जोली और जूते बिना भेजा था तो क्या तुमको किसी वस्तू की घटी हुई थी उन्होंने कहा किसी वस्तू की नहीं उसने उनसे कहा परंतू अब जिसके पास बटूआ हो वो ले और वैसे ही जोली भी और जिसके पास तलवार न हो वो अपने कपड़े बेचकर एक मोल ले क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि ये जो लिखा है कि वो अपराधियों के साथ गिना गया उसका मुझमें पूरा होना अवश्य है क्योंकि मेरे विशे की बातें पूरी होने पर हैं उन्होंने कहा हे प्रभु देख यहाँ दो तलवारे हैं उसने उनसे कहा बहुत हैं तब वो बाहर निकल कर अपनी रीती के अनुसार जैतुन के पाहड पर गया और चेले उसके पीछे हो लिये उस जगे पहुँचकर उसने उनसे कहा प्रार्थना करो कि तुम परिक्षा में और वो आप उनसे अलग एक धेला फेंकने के टपपे पर गया और घुटने टेकर प्रार्थना करने लगा ए पिता यदि तू चाहे तो इस कटोरे को मेरे पास से हटा ले तो भी मेरी नहीं परन्तु तेरी ही इच्छा पूरी हो तब स्वर्ग से एक दूत उसको दिखाई दिया जो उसे सामर्थ देता था और वो अत्यंत संकट में व्याकुल होकर और भी हिर्दय वेदना से प्रार्थना करने लगा उसका पसीना मानो लोहू की बड़ी-बड़ी बूंदों की न्याई भूमी पर गिर रहा था तब वो प्रार्थना से उठा और अपने चेलों के पास आकर उन्हें उदासी के मारे सोता पाया और उसने कहा क्यूं सोते हो उठो प्रार्थना करो कि परिक्षा में न पड़ो वो ये कही रहा था कि देखो एक भीड आई और उन बारों में से एक जिसका नाम यहूदा था उनके आगे आगे आ रहा था ये यिशू के पास आया कि उसका चुमा ले यिशू ने उससे कहा हे यहूदा क्या तू चुमा लेकर मनुष्य के पुत्र को पकड़वाता है उसके साथियों ने जब देखा कि क्या होने वाला है तो कहा हे प्रभु क्या हम तलवार चलाएं और उन में से एक ने महायाजक के दास पर चला कर उसका दाहिना कान उड़ा दिया इस पर हीशू ने कहा अब बस करो और उसका कान छू कर उसे अच्छा किया तब हीशू ने महायाजकों और मंदिर के पहरूं के सरदारों और पुर्णियों से जो उस पर चड़ाए थे कहा क्या तुम मुझे डाकू जानकर तलवारें और लाठियां लिये हुए निकले हो जब मैं मंदिर में हर दिन तुम्हारे साथ था तो तुमने मुझे पर हाथ न डाला पर ये तुम्हारी घड़ी है और अंदकार का अधिकार है फिर वे उसे पकड़ कर ले चले और महायाजक के घर में लाए और पत्रस दूर ही दूर उसके पीछी पीछी चलता था और जब वे आंगन में आग सुलगा कर इकठे बैठे तो पत्रस भी उनके बीच में बैठ गया और एक लॉंडी उसे आग के उज्याले में बैठे देख कर और उसकी ओर ताक कर कहने लगी ये भी तो उसके साथ था परन्तु उसने ये कहकर इनकार किया के हे नारी मैं उसे नहीं जानता थोड़ी देर बाद किसी और ने उसे देख कर कहा तू भी तो उनी में से है पत्रस ने कहा हे मनुष्य मैं नहीं हूँ कोई घंटे भर के बाद एक और मनुष्य द्रिड़ता से कहने लगा निश्च ये भी तो उसके साथ था क्योंकि ये गलीली है पत्रस ने कहा हे मनुष्य मैं नहीं जानता कि तू क्या कहता है वो कही रहा था कि तुरंट मुर्ग ने बांग दी तब प्रभू ने घूम कर पत्रस की ओर देखा और पत्रस को प्रभू की वो बात याद आई जो उसने कही थी कि आज मुर्ग के बांग देने से पहले तू तीन बार मेरा इंकार करेगा और वो बाहर निकल कर फूट फूट कर रूने लगा जो मनुष्य येशू को पकड़े हुए थे वे उसे ठटों में उड़ा कर पीटने लगे और उसकी आँखें धाप कर उससे पूछा कि भविश्यवाणी करके बता कि तुझे किस ने मारा और उन्होंने बहुत सी और भी निंदा की बातें उसके विरोध में कही जब दिन हुआ तो लोगों ने पुर्निये और महायाजक और शास्त्री इकठे हुए और उसे अपनी महासभा में लाकर पूछा यदि तु मसी है तो हमसे कह दे उसने उनसे कहा यदि मैं तुमसे कहूँ तो प्रतीती न करोगे और यदि पूछू तो उत्तर न दोगे परन्तु अब से मनुष्य का पुत्र सर्व शक्तीमान परमेश्वर की दाहिनी और बैठा रहेगा इस पर सब ने कहा तो क्या तू परमेश्वर का उत्र है उसने उनसे कहा तुम आप ही कहते हो क्योंकि मैं हूँ तब उन्हें कहा अब हमें गवाई का क्या प्रयोजन है क्योंकि हमने आप ही उसके मुझ से सुन लिया है अध्याए 23 तब सारी सभा उठकर उसे पीलातुस के पास ले गई और वे ये कहकर उस पर दोश लगाने लगे के हमने इसे लोगों को बहकाते और कैसर को कर देने से मना करते और अपने आपको मसी कहते हुए सुना है पीलातुस ने उसे पूछा उसने उसे उत्तर दिया के तू आप ही कह रहा है तब पीलातुस ने महायाजकों और लोगों से कहा पर वे और भी द्रड़ता से कहने लगे ये गलील से लेकर यहां तक सारे यहूदियों में उपनेश दे दे कर लोगों को उकसाता है ये सुनकर पीलातुस ने पूछा क्या ये मनिश्य गलीली है और ये जानकर कि वो हेरोदेश की रियासत का है उसे हेरोदेश के पास भेज दिया क्योंकि उन दिनों में वो भी यरुशलेम में था हेरोदेश येशु को देखकर बहुत ही प्रसन्न हुआ क्योंकि वो बहुत दिनों से उसको देखना चाहता था इसलिए कि उसके विशे में सुना था और उसका कुछ चिन्न देखने की आशा रखता था वो उससे बहुतेरी बातें पूछता रहा पर उसने उसको कुछ भी उत्तरना दिया और महायाजक और शास्त्री खड़े हुए तन मन से उस पर दोश लगाते रहे तब हेरोदेश ने अपने सिपाहियों के साथ उसका अपमान करके ठटों में उड़ाया और भड़कीला वस्त्र पहना कर उसे पीलातुस के पास लोठा दिया उसी दिन पीलातुस और हेरोदेश मित्र हो गए इसके पहले वे एक दूसरे के बहरी थे पीलातुस ने महायाजकों और सरदारों और लोगों को बुला कर उनसे कहा तुम इस मनिश्य को लोगों को बहकाने वाला ठहरा कर मेरे पास लाए हो देखो मैंने तुम्हारे सामने उसकी जाच की पर जिन बातों का तुम उस पर दोश लगाते हो उन बातों के विशे में मैंने उसमें कुछ भी दोश नहीं पाया है ना हैरोदस ने क्योंकि उसने उसे हमारे पास लोटा दिया है देखो उससे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कि वह मनश्य दंड के योग के पाया जाए इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ तब सब मिलकर चिलाओ थे के इसका काम तमाम कर और हमारे लिए बरअब्बा को छोड़ दे वो किसी बलवे के कारण जो नगर में हुआ था और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था पर पीलात उसने यीशु को छोड़ने की इच्छा से लोगों को फिर समझाया परंतु उन्होंने चिला कर कहा उसे ग्रूस पर चड़ा ग्रूस पर उसने तीसरी बार उन से कहा क्यों उसने कौन सी बुराई की है मैंने उसमें मित्यू के दंड के योगे कोई बात नहीं पाई इसलिए मैं उसे पिटवा कर छोड़ देता हूँ परंतु वे चिला कर पीछे पढ़ गे के वो ग्रूस पर चहाया जाए और उनका चिलाना प्रबल हुआ सो पिलात उसने आग्या दी कि उनकी बिनती के अनुसार किया जाए और उसने उस मनुष्य को जो बलवे और हत्या के कारण बंदी ग्रह में डाला गया था और जिसे वे चाहते थे छोड़ दिया और यिशू को उनकी इच्छा के अनुसार सौप दिया जब वे उसे लिये जाते थे तो उन्होंने शमौन नाम एक कुरैनी को जो गाउं से आ रहा था पकड़ कर उस पर प्रूस लाद दिया के उसे यिशू के पीछे ले चले लोगों की बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और बहुत से इस्त्रियां भी जो उसके लिए छाती पीठती और विलाब करती थी यिशू ने उनकी ओर फिर कर कहा हे यरुशलेम की पुत्रियों मेरे लिए मत रो परन तू अपने और अपने बालकों के लिए रो क्यूंकि देखो वे दिनाते हैं जिनमें कहेंगे धन्य हैं वे जो बांज हैं और वे गरब जो नाजने और वे स्तन जिनोंने दूद न पिलाया उस समय वे पहाडों से कहने लगेंगे की हम पर गिरो और तीलों से की हमें ठाप लो क्यूंकि जब वे हरे पेड के साथ ऐसा करते हैं तो सूखे के साथ क्या कुछ न किया जाएगा वे और दो मनुष्यों को भी जो कुकर्मी थे उसके साथ घात करने को ले चले जब वे उस जगह जिसे खोपडी कहते हैं पहुचे तो उन्होंने वहाँ उसे और उन कुकर्मियों को भी एक को दाइनी ओर दूसरे को बाई ओर प्रूसों पर चगा तब यूश्यों ने कहा ए पिता इने एक शमा कर क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं और उन्होंने चिठीय डाल कर उसके कपड़े बाट लिये लोग खड़े-खड़े देख रहे थे और सर्दार भी ठटठा करके कहते थे कि इसने औरों को बचाया यदि ये परमेश्वर का मसी है और उसका चुना हुआ है तो अपने आपको बचा ले सिपाही बेपास आकर उसका सिर्का देकर उसका ठठा करके कहते थे यदि तू यहूदियों का राजा है तो अपने आपको बचा और उसके ऊपर एक पत्वी लाया था ये यहूदियों का राजा है जो कुकरमी लटकाए गए थे उनमें से एक ने उसकी मिंदा करके कहा क्या तू मसी नहीं तो फिर अपने आपको और हमें बचा रहा है हम तो नायानुसा दंड पा रहे हैं क्योंकि हम अपने कामों का ठीक फल पा रहे हैं पर इसने खोल अनुचित काम नहीं किया तब उसनी कहा जब तू अपने राज्य में आए तो मेरी सुधी लेना उसने उससे कहा मैं तुझसे सच कहता हूं कि आज ही तू मेरे साथ स्वर्ग लोक में होगा और लगभग दो पहर से तीसरे पहर तक सारे देश में अंधिहारा चाया रहा और सूर्य का उजयाला जाता रहा और मंदिर का परदा बीच से फट गया और येशु ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा ए पिता मैं अपनी आत्मा तेरे हाथों में सौपता हूं और ये कहकर प्राण छोड़ दिये सूबेदार ने जो कुछ हुआ था देखकर परमेश्वर की बढ़ाई की और कहा और भीड जो ये देखने को इकठी हुई थी इस घटना को देखकर छाती पीटती हुई लोट गए और उसके सब जान पहचान और जो इस्तरियां गलील से उसके साथ आई थी दूर खड़ी हुई ये सब देख रही थी और देखो यूसुफ नाम एक मंत्री जो सज्जन और धर्मी पुरुष था वो उनके विचार और उनके इस काम से प्रसन्न ना था वो यहूदियों के नगर अरी मतेया का रहने वाला और परमेश्वर के राज्जे की बाट चोहने वाला था उसने पीला तुसके पास जाकर यूशु की लोथ मांग ली और उसे उतार कर चादर में लपीटा और एक कब्र में रखा जो चटान में खोदी हुई थी और उसमें कोई कभी न रखा गया था वो तयारी का दिन था और सप्त का दिन आरंब होने पर था उन इस्त्रियों ने जो उसके साथ गलील से आई थी पीछे पीछे जाकर उस कब्र को देखा और ये भी कि उसकी लोथ किस रीती से रखी गई है और लोट कर सुगंधित वस्तुएं और इत्र तयार किया और सप्त के दिन तो उन्होंने आज्या के अनुसार विश्राम किया अध्याय चौबीस परन्तो सप्ता के पहले दिन बड़े भोर को वे उन सुगंधित वस्तुएं को जो उन्होंने तयार की थी लेकर कब्र पर आई और उन्होंने पत्थर को कब्र पर से लोड़का हुआ पाया और भीतर जाकर प्रभु येश्यू की लोथ न पाई जब वे इस बात से भोचक्की हो रही थी तो देखो दो पुरुष जलकते वस्त्र पहने हुए उनके पास आखड़े हुए जब वे डर गही और धर्ती की ओर मुँ जोकाए रही तो उन्होंने उनसे कहा तुम जीते को मरहु में क्यों ढूंडती हो वो यहां नहीं परंतु जी उठा है स्मरण करो उसने गलील में रहते हुए तुम से कहा था कि अवश्य है कि मरुष्य का पुत्र पापियों के हाथ में पकड़वाया जाए और कुरूस पर चड़ाया जाए और तीसरे दिन जी उठे तब उसकी बातें उनको स्मरण आई और कबर से लोटकर उन्होंने उन ग्यारें को और और सब को ये सब बातें कह सुनाई जिन्होंने प्रेडितों से ये बाते कहीं वे मरियम, मगदलीनी और योअन्ना और याकूब की माता मरियम और उसके साथ की और इस्त्रियां भी थी परन्तु उनकी बातें उन्हें कहानी सी समझ पड़ी और उन्होंने उनकी प्रतीती ना की तब पत्रस उठकर कबर पर दोड़ गया और छुक कर केवल कपड़े पड़े देखे और जो हुआ उससे अचंभा करता हुआ अपने घर चला गया देखो उसी दिन उन्हें से दो जन एमावस नाम एक गाम को जा रहे थे जो यरुशलेम से कोई साथ मिल की दूरी पर था और वे इन सब बातों पर जो हुई थी आपस में बाचीत करते जा रहे थे और जब वे आपस में बाचीत और पूश्टाच कर रहे थे तो येशु आप पास आकर उनके साथ हो लिया परंतु उनकी आखें ऐसी बंद कर दी गई थी कि उसे पहचान न सके उसने उनसे पूछा ये क्या बाते हैं वे उदास से खड़े रह गए ये सुनकर उनमें से किलियु पास नाम के व्यक्ति ने कहा क्या तू येरुशलेम में अकेला परदेशी है जो नहीं जानता कि इन दिनों में उसमें क्या क्या हुआ है उसने उनसे पूछा कौन सी बाती उन्होंने उससे कहा येशु नासरी के विशे में जो परमेश्वर और सब लोगों के निकट काम और वचन में सामर्थी भविश्य द्वक्ता था महायाजकों और हमारे सरदारों ने उसे पकड़वा दिया कि उस पर मृत्यू की आग्या दी जाए और उसे क्रूस पर चड़वाया परन्तो हमें आशा थी कि यही इस्राइल को छुड़कारा देगा इन सब बातों के सिवाए इस खटना को हुए तीसरा दिन है और हम में से कई स्त्रियों ने भी हमें आश्यरे में डाल दिया है जो भोर को कबर पर गई थी और जब उसकी लोत ना पाई तो ये कहते हुए आई कि हमने स्वर्ग दूतों का दर्शन पाया जिनोंने कहा कि वो जीवित है तब हमारे साथियों में से कई एक कबर पर गए और जैसा स्त्रियोंने कहा था वैसा ही पाया प्रन्तु उसको ना देखा तब उसने उनसे कहा हे निर्बुध्यों और भविश्य द्वक्ताओं की सब बातों पर विश्वास करने में मंद मत्यों क्या अवश्च न था कि मसीह ये दूख उठा कर आपनी महिमा में प्रवेश करे तब उसने मूसा से और सब भविश्य द्युक्ताओं से आरंब करके सारे पवित्र शास्त्रों में से अपने विश्य में की बातों का अर्थ उन्हें समझा दिया इतने में वे उस गाम के पास पहुँचे जहां वे जा रहे थे और उसके ढंग से ऐसा जान पड़ा कि वो आगे बढ़ा चाहता है परन्तु उन्होंने ये कहकर उसे रोका कि हमारे साथ रह क्योंकि संद्या हो चली है और दिन अब बहुत धल गया है तब वो उनके साथ रहने के लिए भीतर गया जब वो उनके साथ भोजन करने बैठा तो उसने रोटी लेकर धन्यबाद किया और उसे तोड़ कर उनको देने लगा तब उनकी आखें खुल गई और उन्होंने उसे पहचान लिया और वो उनकी आखों से छिप गया उन्होंने आपस में कहा जब वो मार्ग में हमसे बाते करता था और पवित्र शास्त्रा अर्थ हमें समझाता था तो क्या हमारे मन में उत्तेजना ना उत्पन हुए वे उसी घड़ी उठकर यरुशलेम लोट गए और उन ग्यारें और उनके साथियों को इकठे पाया वे कहते थे प्रभू सचमुच जी उठा है और शमोन को दिखाई दिया है तब उन्होंने मार्ग की बातें उन्हें बता दी और ये भी के उन्होंने उसे रोटी तोड़ते समय क्यों कर पहचाना वे ये बातें कही रहे थे के वो आप ही उनके बीच में आखड़ा हुआ और उनसे कहा तुम शान्ती मिले परंतु वे घबरा गए और डर गए और समझे के हम किसी भूत को देखते हैं उसने कहा कूँ गबराते हो और तुम्हारे मन में क्यों संदेह उठते हैं मेरे हाथ और मेरे पावन देखो के मैं वही हूं मुझे चुकर देखो आत्मा के हड्डी मांस नहीं होता जैसा मुझमे देखते हो ये कहकर उसने उन्हें अपने हाथ पाउं दिखाए जब आनंद के मारे उनको प्रतीती न हुई और वे आश्चरे करते थे तो उसने उनसे पूछा क्या यहां तुम्हारे पास कुछ भोजन है उन्होंने उसे भूनी मचली का टुकडा दिया उसने उसे लेकर उनके सामने खाया फिर उसने उनसे कहा ये मेरी वे बाते हैं जो मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए तुमसे कही थी कि अवश्य है कि जितनी बातें मूसा की व्यवस्था और भविश्य द्वक्ताओं और भजनों की पुस्तकों में मेरे विशय में लिखी है सब पूरी हो तब उसने पवित्र शाष्त्र बूझने के लिए उनकी समझ खोल दी और उनसे कहा यो लिखा है कि मसीह दुख उठाएगा और तीसरे दिन मरे हुओं में से जी उठेगा और यरुशलेम से लेकर सब जातियों में मन फिराव का और पापों की क्षमा का प्रचार उसी के नाम से किया जाएगा तुम इन सब बातों के गवाह हो और देखो जिसकी प्रतिक्या मेरे पिता ने की है मैं उसको तुम पर उतारूंगा और जब तक स्वर्ग से सामर्थ न पाओ तब तक तुम इसी नगर में ठहरे रहो तब वो उन्हें वैत निहा तक बाहर ले गया और अपने हाथ उठा कर उन्हें आशीश दी उन्हें आशीश देते हुए वो उनसे अलग हो गया और स्वर्ग पर उठा लिया गया वे उसको दंडवत करके बड़े आनंद से यरुशलेम को लोट गये और लगातार मंदिर में उपस्तित होकर परमेश्वर की स्तुति किया करते थे झाल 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 झाल